अध्याय 141 टू माय बीस्टली इंस्टिंक्ट्स। दवा रखने के बाद मोटिंग ये पूछने के लिए कि क्या फॉक्सी का काम समाप्त हो गया, दरवाजे पर दस्तक देने ही वाला था कि अंदर मौजूद व्यक्ति ने बाथरूम का दरवाज़ा अचानक खींचकर खोल दिया। एक बड़े स्नान तौलिए में कसकर लिपटा हुआ लोमड़ी एक प्यारे छोटे कीड़े की तरह बाहर निकली। ध्यान रहे, इस चिंता में कि वह लड़खड़ा कर गिर जाएगी, वह तेजी से आगे बढ़ा और उसे सहारा दिया। फॉक्सी ने आह भरी और ईमानदारी से कहा, मैं उनमें से नहीं हूँ जिसे सावधान रहने की जरूरत है। आप ही वह व्यक्ति हैं जिसे सावधान रहने, निगरानी करने की आवश्यकता है। मुझे किस बात का ध्यान रखना होगा? मोटिंग हैरान था। फॉक्सी ने ऐसे बोला जैसे कि यह स्पष्ट हो, जाहिर तौर पर मैं ही वह हूँ जिस पर तुम्हें ध्यान देने की जरूरत है। थोड़ी देर तक भीगने के बाद मैंने लगभग अपनी सारी ताकत वापस पा ली है, लेकिन मेरे शरीर के अंदर छिपा सुप्त ज्वालामुखी अभी भी ऐसा महसूस करता है जैसे कि यह किसी भी समय फट सकता है। इसलिए ऐसी स्थिति में तुम्हें मुझसे दूरी बनाकर रखनी चाहिए। अगर मैं अपनी पार्श्विक प्रवृत्ति के आगे झुक गया तो इसके गंभीर परिणाम होंगे। मैं आपको बता दूं, जब मैं पागल हो जाता हूं तो मुझे खुद से भी डर लगता है। मोटी मुंह का कोना थोड़ा ऊपर उठा। उसके अतिशयोक्तिपूर्ण शब्दों को सुनने के बाद उसे समझ नहीं आया कि हंसे या रोए। सच तो यह है कि वह वास्तव में ऐसा कुछ घटित होने की उम्मीद कर रहा था। दवा ला दी गई है। क्या आपको मेरी मदद की जरूरत है? मोटी ने पूछा। कदापि नहीं। आपकी शुद्धता के लिए ये बेहतर है कि मैं इसे स्वयं लागू करूं। लोमड़ी जोश से बोली, मेरी पवित्रता। मोटी ने भौहें चढ़ा ली। फॉक्सी ने आंख मारते हुए कहा, अतीत में क्या तुमने यह नहीं कहा था कि तुम केवल शादी के बाद ही किसी के साथ यौन संबंध बनाओगे? लू तिंगजियाओ ने उसकी नाक पर चुटकी ली। क्या अभी भी उन शब्दों को वापस लेना संभव था? फॉक्सी ने झिझकते हुए कहा, इसके बारे में मैंने नीचे कोई कपड़ा नहीं पहना है। मोटी ने सिर हिलाया और उसे दवा दी। फिर उसने जाने की पहल की, मैं बाहर आपका इंतजार करूंगा। सुनने में तो अच्छा लगता है। अरे हाँ, रास्ते में कृपया ये देखने में मेरी मदद करें कि मेरे कपड़े, पर्स वगैरह वहाँ है या नहीं।
ठीक है। मोटिंग लिविंग रूम में चला गया। थोड़ी देर तक इधर उधर देखने के बाद उसे कोने में एक कपड़े का सामान मिला। लोमड़ी की सारी निजी चीजें अंदर थीं। उसके पस के अंदर एक रोशनी जल उठी। उसके म्यूट फोन पर एक इनकमिंग कॉल आ रही थी। मोटिंग ने लापरवाही से उस पर नजर डाली। एक सेकंड बाद उसकी पुतलियां अचानक सिकुड़ गईं। कॉल आईडी यस पर दो अलग अलग अक्षर आए थे। दरअसल यह वही शख्स था जिसकी पहचान वह अब तक उजागर नहीं कर पाया था। कॉल कट नहीं हुई और स्क्रीन फ्लैश होती रही। मोटिंग दस सेकंड से अधिक समय तक घूरते रहे। अंत में उसने फोन उठाने और कॉल स्वीकार करने के लिए अपनी पतली उंगली का इस्तेमाल किया। फोन के दूसरी ओर से तरल पदार्थ टपकने की आवाज़ आ रही थी, जैसे कोई शराब डाल रहा हो। तुरंत एक कर्कश पुरुष आवाज बोली, अरे सिसी, क्या तुम्हें अभी तक मेरा उपहार मिला है? जन्मदिन की शुभकामनाएं। मोटी ने बात नहीं की। नमस्ते। लगभग पाँच सेकंड के बाद जब मोटिंग ने मान लिया था कि दूसरा व्यक्ति दोबारा नहीं बोलेगा, राक्षसी आकर्षण का आभास देने वाली आवाज़ फिर से बोली, अरे तुम लोमड़ी नहीं हो। मोटिंग चुप रहे। इसके बाद वाइन ग्लास के ग्लास पर हल्के से थपथपाने की परिचित ध्वनि सुनाई दी। इसके बाद वह आदमी कुछ साजिश के साथ बोलना जारी रखा, फिर आप कौन हैं? मुझे अनुमान लगाने दीजिए। आप निश्चित रूप से एक पुरुष हैं। एक पुरुष जो इस समय उसके साथ है। क्या आप लाभ वाले दोस्त हैं या वर्तमान में डेटिंग कर रहे हैं? वह आदमी रुका और फिर जोर से हंसा। उसके स्वर में खतरनाक, छिपा हुआ द्वेष था। आह, अगर तुम लोग डेटिंग कर रहे हो तो क्या उसने तुम्हें बताया है कि उसका अफेयर चल रहा है? हाँ, ये सही है। इसके अलावा मैं दूसरा आदमी हूँ। वह क्या कहना चाह रहा था? जैसे ही मोटिंग अधिक जानकारी के लिए जांच करने जा रहा था, सेल फोन अचानक काला हो गया। वास्तव में इसकी बैटरी खत्म हो गई थी और यह अपने आप बंद हो गई थी। अध्याय 142, घास में लौटना। उन्होंने हमेशा सोचा था कि वह इस फॉक्सी पूर्व प्रेमियों में से एक था, लेकिन दूसरे ने फोन पर जो कहा था उससे पता चलता है कि वह और फॉक्सी अभी भी साथ थे। डॉट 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 अन्यथा उन्होंने अफेयर होने का जिक्र क्यों किया होता?
फॉक्सी का एक बॉयफ्रेंड था। उसने पहले कभी उसका उल्लेख नहीं किया था। इस संभावना के बारे में सोचते समय मोस्टिंग अभिव्यक्ति तूफानी हो गई। हालांकि वह जल्दी ही शांत हो गया, क्योंकि अभी भी संभावना थी कि उस आदमी ने जानबूझकर अपने प्रेम प्रतिद्वंद्वी पर प्रहार करने के लिए ऐसा कहा था। मोटिंग, मैंने दवा लगाना समाप्त कर दिया। क्या मेरी चीजें वहाँ हैं? वे यहाँ हैं। मोटिंग को होश आ गया और उसने अपना सामान पार कर दिया। मोटिंग ने फिर से चलने से पहले तब तक इंतजार किया जब तक फॉक्सी ने कपड़े बदलना समाप्त नहीं कर लिया। अपने कपड़े बदलने के बाद फॉक्सी को अधिक आराम महसूस हुआ और माहौल पहले जैसा अजीब नहीं था। इस प्रकार उसने अपनी आंखों से पट्टी हटा दी। जैसे ही उसने आंखों से पट्टी हटाई, उसने मोस्टिंग को देखा। वह उसे बेहद जटिल नजरों से देख रही थी। उसने अवचेतन रूप से अपना चेहरा छुआ और असमंजस में कहा, क्या कुछ बात है? मोटिंग बिस्तर के किनारे बैठ गई। लोमड़ी, क्या तुम मुझे अपने निजी मामलों के बारे में बता सकती हो? मेरे निजी मामले क्या मायने रखती है? कुछ भी चलेगा। फॉक्सी को लगा कि मोटिंग जानबूझकर उसका ध्यान भटकाने के लिए विषय बदल रही है, इसलिए उसने बोलने से पहले एक पल के लिए सोचा, फिर मैं आपको अपने गृहनगर के बारे में बताऊंगी। हालांकि यह वह उत्तर नहीं था जिसकी उसे उम्मीद थी, आखिरकार वे निश्चित रूप से उस विषय पर आएंगे। इसके अलावा यह एकमात्र मौका था और पहली बार जब उसने उससे अपने निजी मामलों के बारे में बात की थी। इस प्रकार मोटिंग ने सिर हिलाया, ज़रूर। मोटिंग, सी सिटी के बाहरी इलाके में स्प्रिंग विंड टाउन नामक एक छोटा सा शहर है। ओह, ऐसी छोटी सी जगह, आप निश्चित रूप से इसके बारे में नहीं जानते होंगे। मुझे इसका पता है। वहाँ का दृश्य अच्छा है। हीरोइन ए क्योटिक वर्ल्ड ने वहाँ कुछ दृश्य फिल्माए हैं ना? जब फॉक्सी ने ये सुना तो वह उत्तेजित हो गई। ये सही है, ये सही है। तो आप उसके बारे में जानते थे। हीरोइन ए क्योटिक वर्ल्ड में वह दृश्य जहां मुख्य युगल गेहूं के खेतों में घास में लोट रहा था, हमारे शहर में फिल्माया गया था। ओह, क्या घास में लिपटा हुआ? उसने ऐसे समय में घास लपेटने का जिक्र क्यों किया? उस तरह के विषय को भूलने के लिए ही उसने इतनी बातचीत की थी। ठीक है। फॉक्सी ने जल्दबाजी में इस खतरनाक विषय की प्रगति को रोक दिया। वह एक बार खांसी, सबसे महत्वपूर्ण बात, क्योंकि शहर का बहुत अधिक विकास नहीं हुआ है, इसलिए वहाँ का वातावरण वास्तव में अच्छा है और हवा बहुत ताज़ा है।
कुछ साल पहले मोजिंग ने कई बार वहां मछली पकड़ने जाने के लिए आग्रह किया था, लेकिन मैं तब काम में बहुत व्यस्त था, इसलिए हम नहीं गए। मोटिंग की आवाज़ में कुछ पछतावा था। अगर वह तब गया होता तो क्या वह उससे पहले मिल पाता? एक निश्चित दृष्टिकोण से देखने पर मोजिंग को उसके लिए मैचमेकर और लोमड़ी के रूप में गिना जा सकता है। हालांकि वह उस समय नहीं गया था, फिर भी अंततः वह उससे मिला था। ऐसा इसलिए भी था क्योंकि मोजिंग लिटिल बन को एक बार में ले गए थे और उन्हें एक साथ लाया गया था। हम वापस आने पर मैं उसे उचित इनाम दूंगा। यदि आपके पास मौका है तो आपको कम से कम एक बार वहां जाना चाहिए, आप निराश नहीं होंगे। यदि आप ऐसा करते हैं तो मैं आपका टूर गाइड बन सकता हूँ। अपने गृहनगर के बारे में बात करते समय फॉक्सी का चेहरा उत्साह से भर गया, लेकिन धीरे धीरे उसकी अभिव्यक्ति मंद पड़ गई। बीस साल से भी पहले हवा और भी बेहतर थी। उस समय कई अमीर लोग छुट्टियां मनाने आते थे। उनमें से बहुत सी महिलाएं अपने स्वास्थ्य की खातिर गर्भवती होने के दौरान ही आती थीं। चौबीस साल पहले उनमें से एक मैडम स्मिथ जूंग लिंग्यू थीं। लोमड़ी अचानक चुप हो गई। मोटिंग ने उसे धक्का नहीं दिया, बल्कि चुपचाप उसका इंतजार किया। फॉक्सी ने गहरी सांस ली और बोलना जारी रखा जैसे कि वह एक कहानी सुना रही हो। मैडम स्मिथ अपनी गर्भावस्था की अवधि के लिए स्प्रिंग विंड टाउन में रहने के लिए तैयार थी और शहर में वापस बच्चे को जन्म देने वाली थी। उसे उम्मीद नहीं थी कि वह गलती से प्रसव पीड़ा को प्रेरित कर देगी, जिससे बच्चे का जन्म जल्दी हो जाएगा। अध्याय 143, क्या आप साथ नहीं खेल सकते? चूंकि वे समय पर शहर वापस नहीं आ सके, इसलिए उसे स्प्रिंग विंड टाउन के एकमात्र अस्पताल में भेजा गया। उस रात एक और गर्भवती महिला को भी भेजा गया। फिर क्या हुआ? मोटिंग ने पूछा, भले ही उसे मोटे तौर पर अनुमान था कि आगे क्या हुआ था। मोटिंग ने कंधे उचकाए, इससे ड्रामा हुआ। उस छोटे से अस्पताल में बहुत कम कर्मचारी थे और व्यवस्था अव्यवस्थित थी, इसलिए दोनों बच्चियों की अदला बदली कर दी गई। और यह गलती 18 साल तक जारी रही। क्या आप जानते हैं, नाला का ब्लड ग्रुप भी मेरे जैसा ही है, इसलिए यह मामला छिपा रहा। फिर बाद में इसकी खोज कैसे हुई? फॉक्सी और मोटी की ओर देखकर मुस्कुराए, ये ठीक है, मुझे अपने उस बेलगाम चाचा को धन्यवाद देना चाहिए।
मोटिंग पर उसकी कुछ छाप थी, लेकिन वह ज़्यादा नहीं जानता था। वह केवल इतना जानता था कि उस समय राजधानी में युवा पीढ़ी के बीच वह अधिक प्रसिद्ध लोगों में से एक था। ये सही है, मेरे चाचा एक प्लेबॉय थे। शादी के बाद भी उसने अपनी जंगली जई बाहर बोना जारी रखा और यहाँ तक कि कई लोगों की मौत भी हुई। उसका एक बेटा और कुल तीन बेटियाँ हैं। शायद स्मिथ परिवार में फेंग शुई में कुछ गड़बड़ है। जब उनकी पीढ़ी की बात आई तो किसी कारण से स्मिथ याओ हुआ और स्मिथ याओ बांग दोनों वैध पुत्रों को जन्म देने में सक्षम नहीं थे। मेरे चाचा का हरामी बेटा स्मिथ परिवार की इस पीढ़ी का एकमात्र पुरुष उत्तराधिकारी बन गया। मेरे चाचा उस समय काफ़ी अहंकारी थे और सोचते थे कि वह अंततः परिवार के उत्तराधिकारी बन सकते हैं। हालाँकि अंत में उन्हें पता चला कि वह इकलौता बेटा भी उनका नहीं था, उसे उस लड़की ने धोखा दिया था जो उसके साथ बाहर थी। हाँ हाँ, क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि आगे क्या हुआ? मोटी पूरी तरह से उसकी आँखों की चमक से प्यार करने लगी थी। वह उत्तर देने से पहले प्रश्न पर विचार करता प्रतीत हुआ। तब आपके दादाजी ने स्मिथ परिवार के सभी पोते पोतियों को डीएनए परीक्षण से गुजरने के लिए मजबूर किया और पता चला कि नाला परिवार का हिस्सा भी नहीं था। फॉक्सी ने उदास भाव दिखाते हुए कहा, क्या तुम साथ नहीं खेल सकते? आपको सस्पेंस में रखने की कोशिश करने का कोई मतलब नहीं है। मोटी ने धीरे से मुस्कुराते हुए कहा, क्षमा करें, मैं अगली बार सुधार करूंगा। फॉक्सी ने बताने से पहले एक बार परेशान होकर कहा, वैसे भी एक बार जब उन्होंने जांच शुरू की तो उन्हें पता चला कि अस्पताल में मेरी अदला बदली नाला के साथ कर दी गई थी, इसलिए मुझे स्मिथ परिवार में वापस लाया गया। इस मामले पर उसकी बात इतनी लापरवाही से सुनकर मोटिंग ने उसके सिर पर हल्के से हाथ फेरा, उन्होंने तुम्हारे साथ बुरा व्यवहार किया। उसने पहले इसके बारे में ज़्यादा नहीं सोचा था, लेकिन किसी कारण से मोटिंग से उस कोमल थपथपाहट को पाकर उसे अचानक महसूस हुआ जैसे उसे एक बड़ी शिकायत का सामना करना पड़ा हो। जैसा कि अपेक्षित था, केवल तभी जब कोई आपकी परवाह करता था तभी आप व्यथित महसूस करेंगे। अगर किसी को आपकी परवाह नहीं तो आप किससे शिकायत करेंगे? लड़की की उदासी भरी शक्ल देखकर मोटिंग ने उदारतापूर्वक अपनी बाहें फैला दी, मैं तुम्हें अपना आलिंगन दे सकता हूँ। फॉक्सी की अभिव्यक्ति थोड़ी चौंकी, इससे पहले कि वह मुड़ती, मुझे यह नहीं चाहिए।
आप मुझे अपराध करने के लिए उकसाने की कोशिश कर रहे हैं, आप जानते हैं। मोटिंग ने और कुछ नहीं कहा, लेकिन पूरे ध्यान से उसकी ओर देखता रहा। तुम्हारे दत्तक माता पिता के बारे में क्या? क्या उन्होंने आपके साथ अच्छा व्यवहार किया? अपने दत्तक माता पिता के बारे में बात करते हुए फॉक्सी ने अपनी आत्मा में थोड़ा सुधार किया। मेरी दादी बेटियों के बजाय बेटों को प्राथमिकता देती थी और मुझे बहुत पसंद नहीं करती थी। जब मैं पैदा हुआ तो उसने मुझे लगभग डूबने के लिए नदी में फेंक दिया था। उसने मुझे एक बार नदी में फेंक दिया था, लेकिन मेरे पिता मुझे उठाकर घर ले गए। मेरी माँ, उन्होंने मेरे साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया। मेरा एक बहुत समझदार और आज्ञाकारी छोटा भाई भी है। ये सुनकर कि उसे डूबने के लिए लगभग नदी में फेंक दिया गया था, मोटी का दिल पसीज गया। जब उसने अपनी माँ का जिक्र किया तो उसकी अभिव्यक्ति सही नहीं लगी, लेकिन उसने आगे कुछ नहीं पूछा। मुझे वास्तव में अपना मूल घर पसंद आया। जब उन्होंने मुझे बताया कि मैं उनका जैविक बच्चा नहीं हूँ, तो ऐसा लगा जैसे मुझ पर आसमान टूट पड़ा हो। हालांकि स्मिथ परिवार की शक्ति के कारण मुझे चुनने की आज़ादी भी नहीं थी। अगर मैंने उस समय अपनी पूरी ताकत से विरोध किया होता तो शायद उम्मीद की एक किरण होती कि मुझे वहां से जाना नहीं पड़ता, लेकिन एक सौ चौवालीस अस्तित्व और महसूस किया कि मैं उनकी प्रतिष्ठा पर एक धब्बा थी। उसके बाद जेम्स। धीरे धीरे फॉक्सी ने अपने घुटनों को पकड़ना शुरू कर दिया। आज सेट पर प्रॉप्स के साथ कुछ गलत हो गया। मेरी तलवार ने दुर्घटनावश नाला को चोट पहुंचाई। अस्पताल में मेरी माँ, मेरी जैविक माँ ने मुझे थप्पड़ मारा, बिना ये पूछे कि क्या हुआ था। मेरे जैविक पिता ने केवल मेरी आलोचना की और मुझे दोषी ठहराया। फॉक्सी ने स्याह काली रात को खिड़की से बाहर देखा। उसने हवादार स्वर में कहा, फिर किसी कारण से जो तनाव मैं पाँच साल से दबा रही थी वह खत्म हो गया। मुझे अचानक महसूस हुआ कि जीने का कोई मतलब नहीं है। मुझे लगा कि मैं जीवन में असफल हो गई हूँ। क्या ऐसा इसलिए था क्योंकि मैं इतना अच्छा नहीं थी कि हर कोई मुझसे नफरत करता था? मैंने इतने लंबे समय तक कड़ी मेहनत की थी, लेकिन अंत में इसका कोई मतलब नहीं रह गया। जैसे ही उसने बोलना समाप्त किया, मोटी ने अचानक उसके कंधों को कुछ बल से अपनी ओर खींचा। फॉक्सी, मेरी ओर देखो।
हर कोई आपसे नफरत नहीं करता। वे वही हैं जो पर्याप्त अच्छे नहीं हैं। अंडरस्टैंड। फॉक्सी की आंखें थोड़ी लाल हो गईं। भले ही वह हमेशा हृदयहीन व्यवहार करती रही हो, जैसे कि उसे कोई परवाह नहीं थी, फिर भी वह एक युवा महिला थी जो केवल 20 वर्ष की थी। मोटी ने उसे अपने आलिंगन में खींच लिया और उसके सिर के ऊपर धीरे से चूमा। फॉक्सी को अपने सिर के ऊपर कुछ भारी दबा हुआ महसूस हुआ, लेकिन उसे नहीं पता था कि यह क्या था। मोटी ने उसे बेहद गंभीर नजरों से देखा। फॉक्सी, अगर तुम्हें खुद पर संदेह है, तो तुम्हें मुझ पर विश्वास करने की कोशिश करनी चाहिए। इस दुनिया में आपसे बेहतर कोई नहीं है। फॉक्सी की उदासी खुशी में बदल गई। बेशक मुझे बिग बॉस मो की बातों पर विश्वास है। मोटिंग ने आराम किया। अभी अभी उसकी आंखों में जो पूरी तरह से निराशा झलक रही थी, उसने उसे एक पल के लिए बुरी तरह से घबरा दिया था। एक पल चुप रहने के बाद मोटिंग ने पहल करते हुए पूछा, फॉक्सी, क्या मैं आपसे एक प्रश्न पूछ सकता हूँ? अध्याय 145, मैं आपका ब्रेन डेड फैन बनूंगा। क्या? फॉक्सी ने अपना सिर झुका लिया। क्या ऐसा इसलिए था क्योंकि वह उसे पसंद करता था? उसे लगता था कि चाहे वह कुछ भी करे वह प्यारी थी। मोटिंग फिर से उसके सिर पर हाथ फेरने से खुद को नहीं रोक सका। क्या तुम्हें हीरे पसंद हैं? आह! फॉक्सी को उम्मीद नहीं थी कि वह ऐसा अजीब सवाल पूछेगा। तुम ऐसा क्यों पूछते हो? आज आपका जन्मदिन है, इसलिए लिटिल बन ने आपके लिए जन्मदिन का उपहार तैयार किया है। ऐसा लगता है जैसे इसका हीरे से कुछ लेना देना है। मुझे चिंता थी कि आपको ये पसंद नहीं आएगा, इसलिए मैं उसकी ओर से पूछ रहा हूँ। मोटिंग ने अपनी सामान्य अभिव्यक्ति से समझाया। तो इसलिए फॉक्सी ने ये सुनकर अपना सिर खुजलाया, फिर कहा, उम, मुझे लगता है कि शायद एक भी महिला नहीं होगी जिसे हीरे पसंद न हो। ठीक है। हालांकि ये सिर्फ मेरा जन्मदिन है, अगर वह मुझे इतनी महंगी चीज़ भेजता है तो यह अच्छा नहीं है। चूंकि वह अभी बच्चा है, इसलिए मैं इसे स्वीकार नहीं लूंगी। ये बेहतर होगा यदि वह कुछ अच्छा करे। जैसे कि यह सिर्फ एक लापरवाह विचार था, मोटीन ने आगे कहा, यह कोई बहुत महंगी चीज़ नहीं है। वह हीरा जो आपको दूसरे दिन सेट पर मिला, वह अधिक महंगा है। मुझे बस इस बात का डर है कि उसके बाद कोई दूसरा हीरा तुम्हें उतना अच्छा नहीं लगेगा। फॉक्सी ने तुरंत मुस्कुराते हुए कहा, यहाँ तक कि आप भी इसके बारे में जानते हैं।
जैसा कि अपेक्षित था, गपशप हजारों मील की यात्रा करती है। अपनी तुलना उस अजीब आदमी से मत करो, वह पागल है, वह लड़का तुम्हारा बॉयफ्रेंड है। मोटिंग ने पूछा। फॉक्सी ने लगभग अपनी लार दबा ली। उफ, ये कैसे हो सकता है? आपके मन में इतना डरावना विचार कैसे आया? क्योंकि आप उसके काफी करीब लगते हैं, मोटिंग ने थोड़े उदास स्वर में समझाया। फॉक्सी को सिरदर्द महसूस हुआ। हे हेवन, मैं उसके करीब कैसे देखूं? क्या उसे पागल कहने से ऐसा लगता है कि हम करीब हैं? मोटिंग ने सिर हिलाया। यह मेरे लिए है। आप हमेशा मेरे प्रति बहुत विनम्र रहते हैं और आपने एक बार भी मेरी आलोचना नहीं की। फॉक्सी को वास्तव में समझ नहीं आ रहा था कि क्या कहे। क्या महान राजा मो एक गुप्त पुरुषवादी थे? वह वास्तव में चाहता था कि लोग उसके साथ थोड़ा बुरा व्यवहार करें। वैसे भी उस आदमी का अब मुझसे कोई लेना देना नहीं है। वह वह बिल्कुल पागल है, उसे लोगों पर हीरे फेंकना पसंद है। अगर मैं उससे दोबारा मिलूं तो मैं निश्चित रूप से उसे वापस फेंक दूं। फॉक्सी ने लापरवाह स्वर में बात की, लेकिन जब उस आदमी के बारे में बात की तो उसकी आंखों में डर की झलक दिखाई दी। अब उसका आपसे कोई लेना देना नहीं है, तो इसका मतलब है कि अतीत में कुछ था। मोटिंग ने मुख्य बिंदु को सटीकता से पकड़ा। फॉक्सी ने हल्के से खांसते हुए कहा, वह, मुझे लगता है कि हमें पूर्व प्रेमियों के रूप में गिना जा सकता है। अगर एक भी दिन मायने रखता है। किसी कारण से उसे उस छवि की परवाह थी जो मोटिंग के मन में थी। उसने अपना सिर खुजलाया और पूछा, मोटिंग, क्या तुम्हें लगता है कि यह बुरा है कि मैं पहले इतने सारे पुरुषों के साथ डेट कर चुकी हूँ? मोटिंग ने गंभीर और सम्मानजनक अभिव्यक्ति व्यक्त की। उसने उसे अत्यंत गंभीरता से उत्तर दिया, जैसे कि उसका प्रश्न विशेष रूप से महत्वपूर्ण था। नहीं, हर किसी का जीने का अपना तरीका होता है और उनके कार्यों के पीछे हमेशा कहानियां होती हैं। जो कोई भी पूरी सच्चाई नहीं जानता, उसे नैतिक रूप से ऊंचे घोड़े पर खड़े होने और दूसरों की आलोचना करने या दंडित करने का अधिकार नहीं है। फॉक्सी अचानक अपने सिर में गर्माहट महसूस हुई। इसके बाद वह तुरंत धीरे से मुस्कुराए, मोटिंग, मुझे ऐसा क्यों लगता है कि तुम मेरे ब्रेन डेड प्रशंसकों में से एक हो? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं क्या कहती या करती हूँ, तुम्हें हमेशा लगेगा कि मैं सही हूँ। ब्रेन डेड प्रशंसक। मोटिंग को ये समझ में नहीं आया कि इस शब्द का क्या मतलब है। ये सही है, एक दिमागी रूप से मृत प्रशंसक बिना किसी कारण के भी अपने आदर्श का पूरी तरह से समर्थन करेगा।
फॉक्सी ने समझाया। अध्याय 146, मैं आपकी और अधिक छेड़खानी बर्दाश्त नहीं कर सकता। लानत है, उन्होंने व्यर्थ ही उसका ध्यान भटकाने के लिए इतनी देर तक बातचीत की थी। इस लड़के ने बिना किसी चेतावनी के अचानक उसके साथ छेड़खानी क्यों शुरू कर दी? सबसे डरावनी बात यह थी कि वह अभी भी मासूम भाव के साथ वहीं बैठा था, बिना यह समझे कि उसने क्या किया है। क्या ये फ्लर्टिंग का तथाकथित उच्चतम क्षेत्र था जहां वह बिना मतलब के सबसे बड़ी फ्लर्टिंग चालें चला सकता था? उसका मन इतने असमंजस में था कि उसे पता ही नहीं चला कि उसके मन में कैसे कैसे अजीब विचार आ रहे हैं। क्या आप फिर से अस्वस्थ महसूस कर रहे हैं? स्थिति को देखकर मोटी ने तुरंत तनावपूर्ण अभिव्यक्ति दिखाई। फॉक्सी ने अपनी कनपटी को रगड़ा, जिससे उसकी कनपटी अचानक से धड़कने लगी थी। यह अस्वस्थ महसूस करने जितना आसान नहीं था। जो ज्वार दोबारा उठा था वह पहले वाले से भी बदतर था। अभी उसकी दृष्टि में मोटिंग शूजो manga में मुख्य पुरुष पात्रों में से एक बन गया था, यहाँ तक कि उनका अपना गतिशील पृष्ठभूमि संगीत और रोमांटिक गुलाबी चेरी ब्लॉसम विशेष प्रभाव भी था। ये देखकर कि फॉक्सी की सांसें अचानक तेज हो गई थीं और वह पसीने से लथपथ थी, मोटिंग की अभिव्यक्ति अचानक बदल गई। वास्तव में तुम कहाँ अस्वस्थ महसूस कर रही हो? क्या आप सब अभी बेहतर नहीं थे? क्या आप किस तरह का अस्वस्थ महसूस करते हैं? क्या ये वह या कुछ और है? मोटिंग ने थोड़ा अजीब तरीके से बात की, क्योंकि उसे अभी अभी उसके कहे शब्द याद आए थे कि वह कामोत्तेजक से भी अधिक डरावना था। ये संभवतः सबसे बड़ी प्रशंसा थी जो उसने कभी सुनी थी। फॉक्सी ने लाल आंखों से बिना पलकें झपकाए सीधे उसे देखा। इस तरह घूरने पर मोटी को लगा कि उसके शरीर में आग जलने वाली है। फॉक्सी ने जोर से अपना सिर हिलाया और खुद को उसके पीछे बिस्तर पर गिरा दिया। उसने असहाय होकर अपने ऊपर की छत की ओर देखा। अरे, मुझे लगता है कि आज रात मुझे अभी भी बहुत कुछ सहना है। मोटिंग, अगर मैं बाद में खुद को रोक नहीं पाती तो मुझे बेहोश करना याद रखना। मोटिंग ने खुद से कहा, वास्तव में मैं कर सकता हूँ। फॉक्सी ने तुरंत टोकते हुए कहा, रुको रुको, अब और मत कहो। कृपया बिग बॉस मो, मुझे बख्श दो। ये नन्हा बच्चा वास्तव में आपकी और अधिक छेड़खानी बर्दाश्त नहीं कर सकता। मोटी ने भौहें उठाई, तुम क्या सोच रहे हो? मैं कहने ही वाला था कि मैं जा सकता हूँ। एल, ओह ओह। फॉक्सी ने शर्मिंदगी में अपनी नाक रगड़ी, फिर लड़खड़ाते हुए बोली, लेकिन अगर मुझे अकेले ही इंतजार करना पड़ा तो मैं बोर हो जाऊंगी। उसे यह कहने में बहुत शर्म आ रही थी कि उसे अकेले डर लगेगा। फिर हम घर क्यों नहीं जाते? घर। फॉक्सी एक पल के लिए ठिठक गई। जैसे ही उसने ये दो शब्द सुने, उसने तुरंत मो निवास के बारे में सोचा जैसे कि यह स्वाभाविक था। आइए इसके बारे में भूल जाएं, क्योंकि मैं अभी हूँ। वह अपनी वर्तमान उपस्थिति से उस स्थान को कलंकित नहीं करना चाहती थी। शांत अतिथि कक्ष में कीबोर्ड पर अंगुलियों की थिरकन की नियमित लय दुनिया की सबसे कोमल लोरी की तरह लग रही थी। लड़की की अभिव्यक्ति शांत थी और उसने धीरे से अपनी आंखें बंद कर लीं। ये पता लगाने के बाद कि उसके बगल की सांसें नर्म और स्थिर हो गई हैं, मोटी ने अपनी हरकतें रोक दी और ध्यान से उसे कंबल से ढक दिया। लड़की थोड़ा बुदबुदाए और अवचेतन रूप से उसकी उंगलियों को पकड़ लिया। मोटिंग। मोटिंग का शरीर अकड़ गया क्योंकि उसकी अभिव्यक्ति अवर्णनीय हो गई। उसने उसे नाम से बुलाया था। हाँ, मैं यहाँ हूँ, डरो मत। मोटी ने झुककर सौम्य भाव से लड़की के होठों को चूम लिया। हालांकि उसकी उस सौम्य अभिव्यक्ति में काले बादल घुले हुए। Chapter 147 Little Bun destroys the house. Foxy, मुझे क्या करना चाहिए? मैं उतना अच्छा नहीं हूँ जितना आप सोचते हैं कि मैं हूँ। कभी कभी जब तुम मुझे इतनी भरोसेमंद निगाहों से देखती हो तो मुझे सचमुच डर लगता है। क्या होगा अगर एक दिन ऐसा आए जब तुम्हें पता चले कि मैं वैसा नहीं हूँ जैसा तुम सोचते हो? तब क्या तुम मुझे छोड़ दोगे? सुबह सुबह लगभग पाँच बजे दरवाजे की घंटी की आवाज़ से मोटी की नींद खुल गई। जब उसने दरवाज़ा खोला तो उसने चिंतित मो जिंग को बाहर खड़ा देखा। भाई, पहले मुझे मत डांटो। इस समय ये सचमुच आपातकाल है। यदि आप अभी घर नहीं जाते हैं तो लिटिल बन घर को नष्ट कर देगा। वे आपसे या फॉक्सी से संपर्क नहीं कर सके, इसलिए वे केवल मुझे ही कॉल कर सकते थे। इसी समय फॉक्सी पीछे से बोली, जो स्पष्ट रूप से अभी अभी जागी थी, लिटिल बन को क्या हुआ? मैं अभी वापस जाऊंगी। इतना कहने के बाद उसने अपना बैग उठाया और 10 सेकंड में मोटिंग को अपना सामान पैक करने में भी मदद की। जल्दी चलो। वे तीनों जल्दी से वापस मो निवास की ओर भागे। जब वे परिसर में दाखिल हुए तो फॉक्सी ने घूर कर देखा। ये कैसी स्थिति है? वे क्या हैं? वहाँ चमकदार चांदी जैसी रोबोट्स। फॉक्सी ने अपनी आंखें मली और आश्चर्य से उस दृश्य को देखा। ऐसा लगा जैसे उसने अभी अभी एक समानांतर आयाम में कदम रखा हो। मो जिंग ने पलक झपकते हुए कहा, क्या आप नहीं बता सकते?
वे रोबोट हैं। फॉक्सी पागल होने वाली थी, बेशक मैं बता सकती हूँ। लेकिन इतने सारे रोबोट क्यों हैं? मोजिंग को सिरदर्द होने वाला था। ये लिटिल बन के शौक में से एक है। काफ़ी समय हो गया है जब से वह उन्हें खेलने के लिए बाहर ले गया है। क्या ये बढ़िया नहीं है? जैसे ही वह उत्तेजित हुआ, उसने उन सभी को बाहर निकाल दिया। ऐसा लगता है जैसे हमने अभी अभी लाशों से घिरे किसी किले में कदम रखा है। जमीन खोदना, पागलों की तरह इधर उधर भागना, पेड़ों से टकराना, फूलों को रौंदना। उनमें से एक ने एक नौकरानी को भी उठा लिया। इन सब के साथ नौकरों की चीखें भी थीं। पूरा दृश्य बहुत बड़ा गड़बड़ था। ये देखकर कि नौकरानी रोबोट के हाथों से गिरने ही वाली थी, फॉक्सी ने तुरंत कार का दरवाज़ा खोला और दौड़कर नौकरानी को पकड़ने में सफल रही, इससे पहले कि वह जमीन पर गिर जाती। क्या तुम ठीक हो, वान वान? वान वान ने अपनी छाती थपथपाई, फिर भी डरी हुई थी। फिर उसने फॉक्सी की ओर कृतज्ञता से देखा, धन्यवाद मिस शी। मिस फॉक्सी, आप वापस आ गईं। जल्दी से छोटे युवा मास्टर को ढूंढो। फॉक्सी को संकट में पड़ी लड़की को चतुराई से बचाते हुए देखने के बाद मोटिंग, जो अभी भी कार में था, के चेहरे पर निराशा के भाव थे। मोजेंग ने अपना सिर कार की खिड़की से बाहर निकाला और नाराजगी से चिल्लाया, फॉक्सी, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। आपने मेरी भूमिका ले ली। ओह, मेरी सहायता करो। जब वह बोल रहा था तो उसका एक हाथ एक रोबोट ने पकड़ लिया। भाई, मुझे बचा लो। इस चीज़ को जल्दी से बंद करो। मोटी ने उसकी ओर ऐसे देखा जैसे वह मदद करना चाहता था, लेकिन करने में असमर्थ था। लिटिल बन ने पिछली बार से अपना कार्यक्रम बदल दिया है। मुझे इसे पूरा करने के लिए एक घंटे की आवश्यकता है। एक घंटा, तब तक मेरा हाथ टूट जाएगा। आहा हा, दर्द हो रहा है। ओ ओ ओ। अब छोटा बन कहाँ है? फॉक्सी ने जल्दी से पूछा। उसे नियंत्रण कक्ष में होना चाहिए। मोटी जल्दी से कार से बाहर निकला। मैं तुम्हें वहां ले आऊंगा। ठीक है। वे दोनों तेजी से कंट्रोल रूम की ओर भागे। मोजेंग ने उनकी लुप्त होती आकृतियों को उम्मीद से देखा। इसे जल्दी करो। अध्याय 148, जस्ट कैरी मी। एक पल के बाद मोटी ने एक खुली छत वाली गोल्फ कार तैयार करने के लिए बटलर को बुलाया और जल्दी से उसे गोल्फ कोर्स के पीछे एक छोटी सी अलग इमारत में ले आया। इस इमारत का आकार बेहद अजीब था। बनावट से ऐसा लग रहा था कि यह किसी अज्ञात धातु से बना है।
एक नज़र में यह विशेष रूप से उच्च तकनीक और भविष्यवादी लग रहा था। मो निवास बहुत बड़ा था। इतने लंबे समय तक रहने के बावजूद फॉक्सी ने इसका हर एक हिस्सा कभी नहीं देखा था। ये पहली बार था जब वह इस इमारत में आई थी। इस इमारत के आधार में कुछ मशीनें लगाई गई हैं ताकि यह सूरज के साथ घूम सके। बाहरी दीवारें सौर पैनलों से बनी हैं, जबकि अंदर बिजली सौर ऊर्जा से आती है। बटलर और नौकरानियां सभी रोबोट हैं। जैसा कि उन्होंने समझाया, मोटिंग ने एक टूर गाइड के रूप में अपनी भूमिका पूरी की। कितना ठंडा है। फॉक्सी का चेहरा खिल उठा, बच्चों जैसा उत्साह दिख रहा था। अगर आपको ये पसंद है तो आप खेलने आ सकते हैं। बिल्कुल नहीं, मुझे इस तरह की चीज़ पसंद है। जब मैं छोटी थी मैं हमेशा सपना देखाती थी कि किसी दिन मुझे एक अंतरिक्ष यान द्वारा ले जाया जाएगा। जब मैं बड़ी हुई तो मैंने एक रोबोट के साथ डेटिंग के बारे में भी सोचा। आह, इसके बारे में सोचने मात्र से कितना रोमांटिक महसूस होता है। मोटिंग, शायद उसे पहुंच का अधिकार न देना ही बेहतर होगा। जब स्कैन मोटिंग पर पड़ा तो रोबोट ने संघर्ष किया और जस्ट ध्वनि निकाली, मास्टर, मास्टर। ये बेचारा रोबोट जो अपने मास्टर को बार बार बुला रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे वह कुछ रिपोर्ट करना चाहता था लेकिन बोलने में असमर्थ था। संभवतः इस इमारत का बटलर था। मोटी ने आह भरी और रोबोट के पीछे का पैनल खोला। ऐसा लग रहा था जैसे उसने कुछ दबाया हो। इससे पहले ही रोबोट की आंखों के सामने अंधेरा छा गया और उसने हिलना बंद कर दिया। फॉक्सी उत्सुकता से पास आई और उसे छुआ। यह अब हिल क्यों नहीं रहा है? यह मरा नहीं है, है ना? ओह, रुको, मेरा मतलब है, इसे खत्म नहीं किया जाएगा, है ना? ये ठीक है, बाद में मरम्मत के बाद ये ठीक हो जाएगा। फॉक्सी ने आराम से कहा, ओह, तो यह अच्छा है। अन्यथा ये कितना बेकार होगा, ये तो बहुत सुंदर है। मोटिंग, तो इसे खत्म कर देना चाहिए। मुख्य हॉल रोबोटों से भरा हुआ था जो इधर उधर गश्त कर रहे थे। एक बार जब उन्हें फॉक्सी और मोटिंग मिले तो वे एक हो गए और उनका सामना किया। इसके बाद उन्होंने मोटिंग को पूरी तरह से नज़रअंदाज कर दिया और फॉक्सी की ओर बढ़ना शुरू कर दिया।
आह, वे क्या कर रहे हैं? वे सब मेरी ओर क्यों बढ़ रहे हैं? फॉक्सी डर गई। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसकी मार्शल आर्ट कितनी अच्छी थी, निश्चित रूप से वह रोबोट की स्टील की दीवार को नहीं हरा सकती थी। मोटी की भुजाएं उसकी बाहों के नीचे पहुंच गईं और उसने आसानी से उसे एक तरफ से दूसरी तरफ उठा लिया और एक रोबोट के रोबोटिक पंजों से सफलतापूर्वक बच गई। असहाय स्वर में उन्होंने कहा, ऐसा इसलिए है क्योंकि आपके पास पहुंच का अधिकार नहीं है, वे आपके साथ एक घुसपैठिया जैसा व्यवहार कर रहे हैं। तो फिर अब हमें क्या करना चाहिए? उसे यह कहने में जितना समय लगा। मेरे करीब आओ, मोटिंग ने आदेश दिया। आह, कितना करीब! फॉक्सी घाटे में थी। छोटा बन शीर्ष मंजिल पर नियंत्रण कक्ष में है। हम इतने सारे रोबोटों को कैसे हरा सकते हैं? दूसरा विकल्प क्या है? रोबोटों की सामग्री को देखकर ही उसके हाथ दुखने लगे। वह उन्हें पीटना शुरू नहीं करना चाहती थी। दो, मोटिंग ने अपनी निगाहें नीची की और उसकी ओर देखा। मैं तुम्हें ऊपर तक ले जाता हूँ, क्योंकि वे मुझ पर हमला नहीं करेंगे। फॉक्सी ने पलकें झपकाईं, फिर बिना किसी हिचकिचाहट के अपनी बाहें उसकी ओर बढ़ा दी। मुझे ले चलो। अध्याय एक सौ उनचास, एक सटीक कबेडन स्थिति। ये देखकर कि लड़की पहली बार खुली बाहों के साथ उसके पास पहुंचने की पहल कर रही थी, मोटिंग की आंखों की ठंडी गहराइयों में भावनाएं उमड़ पड़ीं। आह, वे आ रहे हैं। मोटिंग, जल्दी करो। फॉक्सी ने पहले ही किसी तरह से खुद को उसके ऊपर फेंक दिया था। जैसा कि अपेक्षित था, एक बार जब वह मोटिंग पर फंस गई, तो रोबोटों ने उसे छूने की हिम्मत नहीं की। कितना जादुई! उसके गर्म, मुलायम और सुगंधित शरीर के अचानक उससे चिपक जाने के बाद प्रतिक्रिया देने से पहले मोटिंग की एकाग्रता में कमियां आ गई। सर्पिल सीढ़ियों की ओर कदम दर कदम चलने से पहले वह उसे कमर से पकड़ने के लिए झुका। यह शायद पहली बार था जब वह शांत और जागते हुए उसके इतने करीब थी। उसे सचमुच उम्मीद थी कि यह यात्रा कभी खत्म नहीं होगी। यदि मो जिंग को पता होता कि उसका भाई इस समय क्या सोच रहा है। ओह! जैसे ही मोटिंग और फॉक्सी ऊपर की ओर बढ़े, रोबोट उनके पीछे पीछे चले गए, उनके बीच एक निश्चित दूरी बनी रही। अपना संतुलन बनाए रखने के लिए फॉक्सी की बाहें उसकी गर्दन के चारों ओर लिपटी हुई थीं। हालांकि, ये गुलाबी रंग का बुलबुला अधिक समय तक नहीं टिक सका। जैसे ही वे बिना किसी रोक-टोक के ऊपरी मंजिल पर पहुंचे और उस चांदी जैसे सफ़ेद दरवाजे को खोलने की तैयारी कर रहे थे, उनके पीछे के रोबोटों ने खड़खड़ाहट की आवाज़ें निकाली और अपनी धातु की भुजाएं उनकी ओर बढ़ा दी।
जब उनकी भुजाएं चल रही थीं, तो एक प्रक्षेपण सुरंग जो बंदूक की तरह दिखती थी, उनकी भुजाओं के भीतर से निकली। फॉक्सी अचानक डर से पीली पड़ गई। बकवास, क्या वे असली हैं? मैंने सोचा कि वे सिर्फ खिलौने थे। क्या पाँच साल के बच्चे को इतनी खतरनाक और जानलेवा चीजें देना वाकई अच्छा था? वह वास्तव में नहीं जानती थी कि अब मोटी के बच्चों के पालन पोषण के तरीकों की आलोचना कैसे की जाए। अब क्या करें? फॉक्सी रोने की कगार पर थी। वे यहाँ केवल छोटे बन को खोजने के लिए आए थे, उन्हें इतने सारे परीक्षणों और कठिनाइयों से क्यों गुजरना पड़ा? यह ऐसा था मानो वे किसी खेल में कालकोठरी से गुजर रहे हों। मोटिंग ने उसके कंधों को पकड़ लिया और उसे अपने पीछे दरवाजे के पैनल पर धकेल दिया। इसके बाद उसने उसे ढकने के लिए अपने पूरे शरीर का इस्तेमाल किया, जबकि उसने अपना एक हाथ उसके पीछे दरवाजे पर रखा। फॉक्सी ने अपना चेहरा हथेली पर रख लिया। बिना मतलब के फ्लर्ट करना सबसे खतरनाक काम है, मेरे प्रिय। इसी समय फॉक्सी ने अपनी आंखों के कोने से कुछ देखा। एक रोबोट ने वास्तव में मोटिंग की पीठ पर निशाना साधा था और गोली चला दी। मोटिंग, ध्यान रहे। हालांकि तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मोटिंग ने उसे कसकर ढक लिया और धीमी आवाज में गुर्राया। मोटिंग। फॉक्सी पूरी तरह से घबरा गई थी। मैं ठीक हूँ। मोटिंग ने धीरे से अपना सिर उठाया। फॉक्सी के मुंह का कोना हिल गया। सेकंड यंग मास्टर के पास वास्तव में सबसे उज्ज्वल विचार हैं। ये सिर्फ बदबूदार नहीं है, ये व्यावहारिक रूप से एक जैव रासायनिक हथियार है। जैसे ही उसने बोलना खत्म किया, उसके पीछे का दरवाज़ा अचानक उनकी ओर खुल गया। अध्याय 150, सबसे रोमांटिक जन्मदिन। अंदर जाते समय मोटिंग ने उसका हाथ पकड़ लिया। उनकी हरकतें बेहद स्वाभाविक थीं। फॉक्सी ने उनके जुड़े हाथों पर नजर डाली। हालांकि वह जानती थी कि मोटिंग सिर्फ इस बात से चिंतित थी कि एक और दुर्घटना होगी, उसका मूड थोड़ा बदल गया। कंट्रोल रूम में रोशनी बहुत धीमी थी। वहां केवल लगभग दस या इतने ही कंप्यूटर चल रहे थे, जो ठंडी चमक छोड़ रहे थे। फॉक्सी ने मोटिंग का पीछा किया, जैसे ही वे इधर उधर जाने लगे। अंत में उन्हें सबसे बड़ी मशीन के सामने छोटा खजाना मिला। लिटिल बन बहुत छोटा लग रहा था क्योंकि वह अनगिनत तारों से ढकी उस राक्षसी मशीन के सामने अपनी छोटी सी कस्टम निर्मित कुर्सी पर बैठा था। वह कंप्यूटर प्रोग्रामों से पाठ की अंतहीन पंक्तियों को प्रदर्शित करने वाली टिमटिमाती स्क्रीन को भावहीन रूप से देखता रहा। एक छोटा रोबोट जो उनके शरीर के आकार से काफी मिलता जुलता था, उनके बगल में खड़ा था।
उसके हाथ में बंदूक की नाल बिल्कुल सीधी उनकी दिशा में थी। जब उसने लिटिल बन के चेहरे पर अलग और बेजान भाव देखा, तो फॉक्सी को ऐसा लगा जैसे उसके दिल को लोहे के पंजे से कसकर निचोड़ दिया गया हो। उसे इतना दर्द हुआ कि वह मुश्किल से सांस ले पा रही थी। छोटा बन, धीरे से पुकारते हुए वह कांप उठी। छोटा लड़का बिना किसी प्रतिक्रिया की स्क्रीन की ओर देखता रहा। फॉक्सी अब सचमुच डर गई थी। उसने पहले मोटिंग और अन्य लोगों को इसका उल्लेख करते हुए सुना था, लेकिन उसने व्यक्तिगत रूप से कभी नहीं देखा था कि जब उसकी बीमारी सामने आई तो लिटिल बन कैसा था। हम क्या करें? ये सब मेरी गलती है। फॉक्सी, अपने आप को दोष मत दो। यह कोई बड़ी बात नहीं है। उसका इस अवस्था में होना काफ़ी सामान्य बात है। यदि आप उसे कुछ बार और पुकारें तो वह ठीक हो जाएगा। मोटिंग ने उसे आश्वस्त किया। वास्तव में, मोटिंग ने ऐसा केवल इसलिए कहा क्योंकि वह फॉक्सी से बात कर रहा था। यदि उसके स्थान पर कोई और खड़ा होता, तो चीजें इतनी सरल नहीं होती। खुद को शांत करने के लिए मजबूर करने के बाद फॉक्सी एक एक कदम सावधानी से उसके पास आई। जबकि छोटे रोबोट का सिर उसके चलते समय उसका पीछा कर रहा था, लिटिल बन पहले की तरह ही अनुत्तरदायी बना रहा। फॉक्सी लिटिल बन तक चली गई और फिर धीरे से बैठ गई। उसने सावधानी से अपना छोटा सा हाथ उठाया, छोटा बन, आंटी अब वापस आ गई हैं। क्षमा करें, कल रात आंटी को कुछ हो गया इसलिए आंटी वापस नहीं आ सकी। चूंकि फॉक्सी उसे विवरण नहीं समझा सकी, इसलिए वह दुखी होकर अपना सिर नीचे कर सकी। कुछ देर बाद अचानक उसकी दृष्टि रेखा पर एक छोटी सी मुट्ठी दिखाई दी। उसके बाद छोटी मुट्ठी धीरे धीरे खुली और एक नर्म हथेली के बीच में बैठी एक गुलाबी बालों की क्लिप दिखाई दी। हेयर क्लिप पर दिल बनाने के लिए सौ से अधिक छोटे गुलाबी हीरे पंक्तिबद्ध हैं। वे अपने चारों ओर मशीनों की ठंडी चमक के नीचे चमक रहे थे। ये है, फॉक्सी ने तुरंत आश्चर्य और खुशी से ऊपर देखा। हालांकि छोटे लड़के के चेहरे पर भावना का एक भी निशान नहीं दिखा। बगल में मोटी ने अपने बेटे के हाथ की हथेली में हेयर क्लिप को देखा और बोला, यह आपके लिए बनाया गया जन्मदिन का उपहार है। तो यह मेरे लिए है। उपहार में सचमुच हीरे थे। फॉक्सी को काफी शर्मिंदगी महसूस हुई। मोटिंग ने उसके विचारों को समझा और तुरंत समझाया, वे सिर्फ कुछ सामान्य स्फटिक हैं इसलिए यह बहुत महंगा नहीं है। हालांकि लिटिल बन ने व्यक्तिगत रूप से निन्यानवे क्रिस्टलों में से प्रत्येक पर एक एक करके चिपकाया। जब फॉक्सी ने ये सुना तो एक पल में उसकी आंखों में आंसू आ गए।
सीधे हेयर क्लिप लेने के बजाय उसने लिटिल बन से पूछा, क्या आप इसे लगाने में आंटी की मदद कर सकते हैं? लिटिल बन की दृष्टि धीरे धीरे हेयर क्लिप पर केंद्रित हुई, इससे पहले कि उसने अपना छोटा सा हाथ बढ़ाया और अनाड़ी ढंग से हेयर क्लिप को उसके बालों पर, उसके कान के पास रख दिया। फॉक्सी ने क्लिप को छुआ और खुशी से मुस्कुराई, क्या यह अच्छा लग रहा है? छोटे बन ने सिर हिलाया। अंततः लिटिल बन से प्रतिक्रिया मिलने के बाद फॉक्सी इसे और सहन नहीं कर सकी, इसलिए उसने छोटे लड़के को अपनी बाहों में खींच लिया। उसी क्षण एक धमाके के साथ किनारे पर मौजूद छोटे रोबोट ने रंगीन कंफेटी की बौछार की और यहाँ तक कि हैप्पी बर्थडे गीत भी बजाना शुरू कर दिया। कंफेटी से भरी हवा को देखते हुए फॉक्सी की आंखों में पानी आ गया। धन्यवाद डार्लिंग, यह मेरे जीवन का अब तक का सबसे रोमांटिक जन्मदिन है। अध्याय एक सौ इक्यावन। वो उससे पर्याप्त प्रेम भी नहीं कर सकी। छोटे बन ने अपने लिए जन्मदिन का उपहार और आश्चर्य तैयार करने में बहुत मेहनत की थी। वह शुरुआत में बहुत उत्साहित रहा होगा, लेकिन जब दिन आया तो उसे ठंडे अकेलेपन का अनुभव हुआ। उसके बाद जब वह उस तक नहीं पहुंच पाया तो घबरा गया। ये पूरी प्रक्रिया उसके लिए कितनी कष्टदायक रही होगी। ये सोचने पर फॉक्सी को ऐसा लगा जैसे उसके दिल में चाकू घुमाया जा रहा हो। उसने लिटिल बन को गले लगा लिया, उसे एक सेकंड के लिए भी जाने नहीं देना चाहती थी। मोटिंग उन दोनों को परेशान नहीं करना चाहता था, लेकिन भाईचारे के स्नेह के उस छोटे से अंश के लिए जो उसमें बचा था, उसने फिर भी एक अनुस्मारक जारी किया, फॉक्सी लिटिल बन से उन रोबोटों को वापस बुलाने के लिए कहें। ओह ठीक है। तभी फॉक्सी को याद आया कि भयंकर रोबोटों की एक भीड़ विद्रोह कर रही थी और आवास को तोड़ रही थी। मो जिंग की बांह अभी भी उनके हाथों में फंसी हुई थी। इस प्रकार उसने तुरंत छोटे बन से कहा, डार्लिंग, क्या तुम उन्हें वापस बुला सकते हो? छोटे बन ने सिर हिलाया। फिर वह स्क्रीन की ओर मुड़ गया और उसकी छोटी छोटी उंगलियां कीबोर्ड पर फुर्ती से उड़ने लगीं। फॉक्सी ये देखकर आश्चर्यचकित रह गई। उसके पूरे चेहरे पर प्रशंसा की भावना अंकित होकर उसने कहा, प्रिय, तुम इतनी चतुर कैसे हो? मुझे लगा कि आप केवल चित्र बनाना जानते हैं। आप सचमुच बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, बहुत चतुर हैं। पिछले कुछ वर्षों में मैंने हर उस चीज़ का अध्ययन किया जो मुझे एक पागल की तरह पसंद आ सकती थी। हालांकि यही एकमात्र चीज़ थी जो मैं जीवन भर नहीं सीख सका। आखिर कोडिंग क्या है? सी और सी जोड़ जोड़। वे व्यवहारिक रूप से मेरे बुरे सपने का सामान हैं। आप केवल पाँच वर्ष के हैं, फिर भी आप पहले से ही इतने कुशल हैं।
आप जीनियस हैं। हालांकि छोटे बन की अभिव्यक्ति अभी भी लकड़ी की थी, उसकी आंखों की रोशनी काफी चमक गई थी। हालांकि मोटी किनारे खड़ा होकर देखना जारी नहीं रख सका। उसने धीरे से आह भरते हुए कहा, फॉक्सी, तुम्हें इस स्थिति में उसकी प्रशंसा नहीं करनी चाहिए। ओह, ठीक है। फॉक्सी को अंततः याद आया कि छोटे से बन ने बहुत बड़ी गड़बड़ी कर दी थी। उसने अजीब तरह से अपना सिर खुजलाया और मोटीन की ओर देखा। क्या आप मुझसे उसे दोबारा ऐसा न करने के लिए कहने के लिए कहेंगे? उन्होंने मुझसे पहले जो वादा किया था, उसे उन्होंने वास्तव में पूरा किया है। हालांकि वह अब भूख हड़ताल पर नहीं जाता या चीज़ों को इधर-उधर नहीं फेंकता, अंत में उसने अधिक परिष्कृत तरीकों की ओर रुख किया। अगर मैं उसे दोबारा ऐसा न करने के लिए कहूँ तो क्या होगा अगर वह अगली बार और भी अधिक परिष्कृत योजना लेकर आए? मोटिंग, ये वास्तव में काफ़ी संभव था, ये देखते हुए कि यह वह छोटा बन था जिसके बारे में वे बात कर रहे थे। फॉक्सी ने बेबसी में अपने हाथ फैलाए। संक्षेप में, मुझे लगता है कि उसे न डांटना ही बेहतर है। सच तो यह है कि वह स्वार्थी हो रही थी। आज की परिस्थितियों को देखते हुए वह छोटे बन की आलोचना नहीं करना चाहती थी। वह उससे बहुत प्यार करती थी और वह उससे इतना प्यार भी नहीं कर पाती थी। वह उससे कोई कठोर शब्द कैसे कह सकती थी? शुक्र है, मोटीन ने अंत में इस मुद्दे को तूल नहीं दिया। अधिकांश भाग में जब वह निंगशी के साथ थे तो उनके सिद्धांत तैरते बादलों की तरह ठोस थे। वे तीनों गोल्फ कार्ट में सवार होकर निवास के प्रवेश द्वार तक वापस आए। फॉक्सी अपने सामने के शानदार दृश्य को आश्चर्य से देखती रही। समस्या पैदा करने वाले रोबोटों ने रास्ते में दो साफ सुथरे स्तंभ बनाए थे, मानो उनका घर में स्वागत कर रहे हों। मूड खराब करने वाली एकमात्र चीज बगल से आ रही पीड़ा भरी चीख थी। भाई, तुम लोगों ने इतनी देर क्यों लगा दी? तुम्हारा इंतजार करते करते मेरा हाथ बुरी तरह खराब हो गया था। ये सिर्फ एक अव्यवस्थित हाथ है, क्या तुम्हें सचमुच इस तरह रोने की ज़रूरत है? फॉक्सी ने अपनी आंखें घुमाई और बाहर निकल गई। उसने उसकी बांह को नीचे की ओर धकेला, उसे खींचा और उठाया, जिसके परिणामस्वरूप एक पॉप हुआ। ओह, मो जिंग काटे जा रहे सुअर की तरह चिल्लाया। फॉक्सी ने उसकी बांह थपथपाई, चिल्लाना बंद करो, ये पहले ही ठीक हो चुका है, कोशिश करके देखो। हूँ, मो जिंग ने पलकें झपकाईं और अपना हाथ थोड़ा हिलाया। अब सचमुच सब ठीक था। हालांकि वह फिर भी असंबद्ध होकर बुदबुदाया, आपने इसे टेढ़ा नहीं किया होगा, है ना?
बिल्कुल नहीं, मैं अव्यवस्थित भुजाओं को ठीक करने में बहुत अनुभवी हूँ, फॉक्सी ने पूरे आत्मविश्वास के साथ उत्तर दिया। मोटिंग के चेहरे पर संदेह साफ झलक रहा था। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आपको इस तरह की चीज़ों का इतना अनुभव कैसे मिला? फॉक्सी, क्योंकि मैं अक्सर जियांग मुए से लड़ती थी। उसका हाथ कई बार उखड़ गया और मैंने हमेशा उसके लिए इसे ठीक किया। मोजेंग, क्या आप निश्चित हैं कि आप लड़ रहे थे और आप उसे केवल एक तरफा नहीं पीट रहे थे? वह वास्तव में अपने भाई के भविष्य को लेकर चिंतित था। क्या उसका भाई भविष्य में घरेलू दुर्व्यवहार का शिकार बनने वाला था? भूल जाओ, उसे किस बात की चिंता थी। भले ही उसके भाई के साथ दुर्व्यवहार किया गया हो, उसके भाई को निश्चित रूप से इसे खुशी से प्राप्त होगा। अध्याय एक सौ बावन, छाया मोड पर स्विच करना। जब से फॉक्सी वापस आई थी, छोटे बन ने अपना शैडो मोड चालू कर लिया था। वह जहां भी जाती, वह उसका पीछा करता, एक इंच भी दूरी उन्हें अलग नहीं होने देना चाहता था। नीचे लिविंग रूम में मो जेंग ने भी अपना शैडो मोड चालू कर लिया था। जहां भी मो टिंग चल रहा था, वह उसका पीछा कर रहा था। भाई, भाई, प्रिय भाई, तुम लोग, तुम दोनों ने पूरी रात क्या किया? मो टिंग ने ताज़ी बनी कॉफ़ी का एक कप गले में डाला और सोफे पर बैठ गया। हमने बातें की। मो जेंग का गला रुंध गया और वह एक निराश पिल्ले की तरह लग रहा था जिसे हड्डी नहीं मिली थी। ठीक है, इसे ऐसे समझो जैसे मैंने कभी नहीं पूछा। जो कार्य मैंने तुम्हें सौंपा था उसमें प्रगति कैसे हो रही है? मो टिंग ने पूछा। मो जेंग तुरंत अपने उचित मोड पर वापस आ गया और गंभीरता से बोला, ये पहले से ही प्रगति पर है। एक महीने के भीतर झू जियांगचेन की क्राउन रियल एस्टेट निश्चित रूप से इस राजधानी से मिट जाएगी। फॉक्सी के मामले के बारे में क्या? मो जेंग ने बोलने से पहले अपने बाल ठीक किए, क्योंकि प्रोडक्शन क्रू ने खबर को फैलने से रोक दिया था, इसलिए मुझे समय पर खबर नहीं मिल पाई। फिलहाल जिसने ये पूरी साजिश रची वह निश्चित रूप से इस खबर को दबाने नहीं देगा, इसलिए यह इंटरनेट पर फैलना शुरू हो गया है। इससे भी बुरी बात यह है कि प्रोप निर्देशक ने अपने साक्षात्कार में व्यक्तिगत रूप से गवाही दी कि यह निंग कसी ही थी जिसने उसे प्रोप बदलने के लिए रिश्वत दी थी। यह अब सिर्फ जनता की राय का मामला नहीं है। अगर निंग जुएलुओ मामला दर्ज कराती है तो फॉक्सी को पुलिस जांच के लिए भी ले जा सकती है।
मोटी के चेहरे पर एक अंतहीन दुष्ट आभा उभर आई। अचानक ऐसा लगा जैसे वह किसी सादे साधारण सोफे के बजाय हड्डियों से बने किसी महान राक्षस राजा के सिंहासन पर बैठा हो। प्रत्येक शब्द को स्पष्ट रूप से बर्फीले स्वर में कहते हुए, मैं देखना चाहता हूँ कि कौन ऐसा करने का साहस करेगा। नहीं नहीं नहीं, भाभी आपके पास तो है ही जो उसके सिर पर एक भी बाल छूने की हिम्मत करेगा। मोजेंग ने सकारात्मक रूप से कहने से पहले जल्दी से अपने गुस्से को शांत करने की कोशिश की, भाई, निश्चिंत रहो। मैंने उस प्रॉप डायरेक्टर के घर में वायरटैप और जासूसी कैमरे लगाने के लिए पहले से ही किसी को बुला लिया है। इस अवधि में वह निश्चित रूप से इसके पीछे वाले व्यक्ति से संपर्क करने का प्रयास करेंगे। चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि हमें कोई सबूत नहीं मिल पाएगा। हम देखेंगे कि आखिर में कौन गिरफ्तार होता है। मोटी की अभिव्यक्ति पर असंतोष दिखा और उसने साइड टेबल को अपनी उंगली से थपथपाया, अक्षम। मोजेंग इसे स्वीकार नहीं कर सका और बड़बड़ाया, यह विधि इतनी अच्छी है, यह अक्षम कैसे है? मोटिंग ने टेलीविज़न स्टैंड के नीचे से एक बंदूक निकाली, फिर उसे उसके सामने फेंक दिया। मोजेंग के मुंह का कोना हिल गया, अरे, क्या ये बहुत सरल और हिंसक नहीं है? इस पद्धति में कोई कौशल नहीं है। जैसे ही दोनों बोल रहे थे, उनके ऊपर से कदमों की आहट सुनाई दी। अभिव्यक्ति में कोई बदलाव किए बिना मोटिंग ने बंदूक वापस रख दी और फॉक्सी की ओर सौम्य दृष्टि से देखा, क्या लिटिल बन सो गया? हाँ, आखिरकार मैंने उसे सुला दिया। उत्तर देने के बाद फॉक्सी ने जल्दी से चिंतित भाव से कहा, ओह मोटिंग, मुझे कुछ जरूरी काम है और मुझे कुछ समय के लिए बाहर जाना है। मैंने लिटिल बन के लिए पहले ही एक नोट छोड़ दिया है और मैंने अपना फ़ोन चार्ज कर लिया है। आप किसी भी समय मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं अधिकतम तीन घंटे में वापस आऊँगा। ठीक है, मैं अब और नहीं कहूँगा, अलविदा। इतना कहकर वह हवा की तरह उड़कर चली गई। मोजेंग ने अपनी ठुड्डी रगड़ी, भाई, भाभी इतनी जल्दी कहाँ जा रही है? मोटिंग ने उस दिशा में घूर कर देखा जहां से लड़की चली गई थी और फिर उसने मोजेंग से आग्रह किया, उसका पीछा करने के लिए किसी को ढूंढो। इसके पीछे निश्चित रूप से कुछ जटिल बात थी, क्योंकि फॉक्सी ऐसे ही समय में वहां से चली गई थी। यदि लिटिल बन को घर पर अकेला छोड़ना अच्छा नहीं होता तो वह निश्चित रूप से स्वयं चला जाता। किसी और को ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद चला जाऊंगा।
मो जेंग ने मौके पर ही मिशन को सहर्ष स्वीकार कर लिया। मो जेंग एक कम कुंजी वाली काली कार लेने के लिए घर लौटा, फिर फॉक्सी के पीछे पीछे गया, जो अपनी मोटरसाइकिल पर तूफान की तरह सड़कों पर गाड़ी चला रही थी। बीस मिनट के बाद वह उस छोटे से अपार्टमेंट में रुका जिसमें फॉक्सी रहती थी। क्षेत्र में गतिविधियों की निगरानी करते हुए उसने वास्तविक समय में मोटिंग को स्थिति की सूचना दी। अध्याय एक सौ तिरपन, जब तक आप सही कीमत नहीं चुकाते। जब फॉक्सी अपने अपार्टमेंट में लौटी तो उसने तुरंत अपनी बड़ी अलमारी के नीचे से एक धातु का ब्रीफकेस निकाला। फिर उसने जांच की और उस मामले में सभी चीज़ों को सावधानीपूर्वक मिटा दिया। अपने फ़ोन पर समय देखने के बाद फॉक्सी ने सामान अपने बैग में भर लिया और जल्दी से वापस नीचे चली गई। कुछ ही दूरी पर मोजिंग ने गाड़ी चलाते समय अपने ब्लूटूथ ईयरपीस पर मोटिंग को सूचना दी। फॉक्सी अपने अपार्टमेंट में लौट आई और पाँच मिनट में वापस आ गई। हम इस समय जिजियांग रोड पर हैं, बाहरी इलाके की ओर जा रहे हैं। आधा घंटा बीत जाने के बाद फॉक्सी आखिरकार रुक गई। मो जेंग ने अपने आसपास के घरों को देखा और उसकी अभिव्यक्ति आश्चर्य में बदल गई। ऐ, क्या ये वह जगह नहीं है जहां वह प्रॉप डायरेक्टर झांग कियांग रहता है? फॉक्सी यहाँ अकेले आकर क्या कर रही है? निश्चित रूप से वह उससे कोई समझदारी भरी बात नहीं करने वाली है। क्या वह बहुत भोला नहीं है? जासूसी कैमरे चालू करो। ब्लूटूथ ईयरपीस के ऊपर आदमी ने ठंडे और उग्र स्वर में आदेश दिया। ओह ओह, ठीक है, मैं लगभग भूल ही गया था कि मेरे पास वे थे। मो जेंग ने जल्दी से पिछली सीट से अपना लैपटॉप उठाया। भाई, मुझे एक क्षण दीजिए, मैं अपने फ़ोन से आपके लिए वीडियो स्ट्रीम करूंगा। मो जेंग ने अभी अपनी बात पूरी भी नहीं की थी कि अचानक उसे पता चला कि उसका लैपटॉप जवाब नहीं दे रहा है। उसके हाव भाव तुरंत गहरे हो गए और उसने कुछ अवाक होकर कहा, भाई, तुमने वास्तव में मेरा कंप्यूटर हैक कर लिया है। मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुम्हें वीडियो स्ट्रीम करने के लिए अपने फ़ोन का उपयोग करूंगा। क्या आप इतनी जल्दबाजी करना बंद कर सकते हैं? हालांकि झांग कियान को प्रोडक्शन क्रू से अच्छा वेतन मिलता था, क्योंकि उन्हें जुआ पसंद था, ऊपर से कोई अतिरिक्त नकदी नहीं होने के बावजूद उन पर अभी भी बहुत सारा कर्ज बकाया था। इस प्रकार वह इस जिले की मलिन बस्तियों में रहते थे।
फॉक्सी ने प्रोडक्शन क्रू के साथ शराब पीते हुए उसे दूसरों के साथ बातें करते हुए सुनते हुए उसके बारे में यही सुना था। फॉक्सी ने तीन बार दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से कोई हलचल नहीं हो रही थी। फॉक्सी तब तक खटखटाती रही जब तक कि अंदर से एक धमाके की आवाज़ नहीं आई और फर्श पर चप्पलों के रगड़ने की आवाज़ नहीं आई। जंग लगे धातु के दरवाजे को अंदर से किसी ने धक्का देकर खोल दिया। उद्धरण चिन्ह, ये कौन बकवास है? क्या आप इतनी सुबह सुबह मौत को दावत दे रहे हैं? बोलने के बीच में ये देखकर कि फॉक्सी अपने दरवाजे पर खड़ी थी, झांग कियान की अभिव्यक्ति अचानक बदल गई। शिक्षक झांग, मुझे आशा है कि जब से हम पिछली बार मिले थे तब से आप ठीक हैं। फॉक्सी ने उसकी ओर देखा और मुस्कुराने लगी। झांग कियांग उसके लिए दरवाज़ा बंद करना चाहता था, लेकिन उसके सिर में उलझन के बाद उसने अपना मन बदल दिया और आलस्य से कहा, मुझे आश्चर्य हुआ कि यह कौन था। तो यह महान सौंदर्य फॉक्सी है। अंदर आए। कमरे में प्रवेश करने पर शराब की तेज गंध, बदबूदार मोजे और फफूंदी की तेज गंध ने उसकी सूंघने की क्षमता को खराब कर दिया। इस गंध की मारक शक्ति की तुलना आज सुबह की सुरस्ट्रोमिंग से की जा सकती है। जहां चाहो बैठो। झांग कियांग ने सिगरेट जलाई। उसकी गंदी आंखें फॉक्सी के शरीर पर चिपकी हुई थीं और निर्लजता से उसके हर हिस्से को देख रही थीं। फॉक्सी कमरे में एकमात्र साफ सुथरी कुर्सी पर बैठ गई, फिर सीधे मुद्दे पर आई, आइए इधर उधर न घूमें। मुझे यकीन है कि शिक्षक झांग जानते हैं कि मैं क्यों आया हूँ। मुझे आपके कथन की आवश्यकता है और मुझे आपके सत्य बोलने की आवश्यकता है। ये निंग जुएलुओ ही थी जिसने सब कुछ अपने दम पर किया और मैंने उसे नुकसान पहुंचाने के लिए आपको रिश्वत नहीं दी। झांग कियांग ने ऐसे हंसते हुए अभिनय किया मानो उसने उसके आर पार देख लिया हो। छोटी लड़की, तुम्हारे पास एक रिकॉर्ड है, है ना? आप मुझसे कबूलनामा लेने की कोशिश कर रहे हैं। हे हे, तुम बहुत भोले हो। मुझे खेद है, मैंने पत्रकारों को जो कुछ भी बताया वह बिल्कुल सच था। उसके चेहरे पर एक बेशर्मी भरी अभिव्यक्ति थी और उसकी आंखों की गहराइयों में एक उज्ज्वल चमक चमक उठी, जब तक आप सही कीमत नहीं चुका सकते। फॉक्सी की आंखें थोड़ी सिकुड़ गईं। उसे उम्मीद थी कि ऐसा होगा। नाला के पैसे मिलने के बाद ये झांग कियांग निश्चित रूप से बहुत आगे नहीं जाएगा। वह सट्टेबाजी जारी रखेगा और संभवतः अपना सारा पैसा गंवा देगा। वह अब दोनों पक्षों का फायदा उठाने की कोशिश कर रहा था।
अध्याय एक सौ चौवन, बड़ी बहन, कृपया शांत हो जाएं। अगर मैं सहमत नहीं हुआ तो क्या होगा? फॉक्सी ने फीकी मुस्कान के साथ उसकी ओर देखा। झांग कियान की बुरी नज़र उसके वक्ष और नितंबों के बीच घूमती रही, इससे पहले कि वह अपनी ठुड्डी को रगड़ता और कहता, यदि आपके पास पैसे नहीं हैं तो अभी भी एक और रास्ता है। अगर मिस ग्रेट ब्यूटी स्मिथ एक बार मेरे साथ सोने को तैयार हैं, तो मैं कुछ दिलचस्प संकेत भी बता सकता हूँ। यह उसे स्पष्ट रूप से संकेत दे रहा था कि यदि वह उसका बयान चाहती है तो उसे भुगतान करना होगा या उसके साथ सोना होगा। वास्तव में झांग कियान के धोखेबाज व्यक्तित्व के साथ इस बात की बहुत अधिक संभावना थी कि वह अपने अनुरोधों को पूरा करने के बाद भी बयान नहीं देंगे। तब तक फॉक्सी के लिए दोनों मोर्चों पर नुकसान होने की संभावना होगी। वहीं नीचे कार में कैमरे के सामने ऐसा दृश्य देखकर मोजेंग उत्सुकता से अपने भाई को कॉल पर याद दिला रहा था, भाई शांत हो जाओ, ज्यादा उत्तेजित मत होइए, कृपया बहुत उत्साहित न हो, मेरी छोटी लैपी के साथ धीरे से व्यवहार करो, मेरी हार्ड डिस्क में कुछ सौ गीगाबाइट का खजाना है, ऊपर जाओ अभी। ईयरपीस पर एक आदेश बजी। हाँ हाँ हाँ, मैं अभी जा रहा हूँ। ये देखते हुए कि झांग कियान पहले ही फॉक्सी के करीब चलना शुरू कर चुका था, मो जेंग ने अपना लैपटॉप उठाया और दौड़ना शुरू कर दिया। उसी समय झांग कियान फॉक्सी की कुर्सी के सामने चला गया और उसने अपनी बाहें आर्मरेस्ट पर रख दी। उसकी सांसें भी तेज हो गई थी। कैसा है? क्या ये सौदा सार्थक नहीं है? आप जो चाहते हैं वह आपको मिलता है और आप आनंद भी ले सकते हैं। फॉक्सी ने अपनी नज़रें नीची कर लीं। उसकी अभिव्यक्ति छाया में छिपी हुई थी और स्पष्ट रूप से नहीं देखी जा सकती थी। उसके गहरे लाल होठों से एक हल्की सी आह निकल पड़ी। अगले सेकंड में झांग कियान को अपनी कमर पर कुछ ठंडा और सख्त दबाव महसूस हुआ। नीचे देखते हुए उसका चेहरा तुरंत पीला पड़ गया। यह एक बंदूक की गहरी अंधेरी बैरल थी जो उसके ऊपर दब रही थी। आप, आप, आप। झांग कियान की पहली प्रतिक्रिया दौड़ने की थी। हालांकि फॉक्सी की भयावह ठंडी आवाज़ उसके पीछे से आई, आगे बढ़ो और भागो। चलो देखते हैं कि क्या तुम मेरी गोलियों से भी तेज दौड़ सकते हो। झांग कियान का पसीना बारिश की तरह बह रहा था। वह कठोरता से घूमा और आराम से मुस्कुराया, लड़की, मैं तुमसे लगभग डर गया था। मुझे धोखा देने के लिए खिलौना बंदूक का उपयोग करने का प्रयास कर रहे हैं।
फिर गोली मारो, हिम्मत है तो गोली मारो। चलो, यहाँ गोली मारो। फॉक्सी की उंगलियां थोड़ी हिल गईं और उसने एक क्लिक के साथ बैरल पर साइलेंसर लगा दिया। फिर उसने ट्रिगर दबाया। एक पफट के साथ गोली झांग कियांग की बांह से टकराए, फिर फर्श पर आंखों को छेदने वाली चिंगारियों की एक रेखा बिखर गई। जब उसने कार्रवाई पूरी की तो तीन सेकंड भी नहीं बीते थे। झांग कियांग ने अपनी बांह पर दर्द से जल रहे घाव को पकड़ लिया और घुटनों के बल जमीन पर गिरकर जोर से बोला, बड़ी बहन, हे महान बहन, कृपया शांत हो जाओ। वह असली बंदूक है, ये खेलने के लिए नहीं है। तुम्हारा बयान। फॉक्सी ने एक रिकॉर्डर पेन फेंक दिया। उसने बेहद अधीर भाव से अपने फोन पर समय देखा। छोटा बन अभी भी घर पर सो रहा था। अगर वह जल्दी उठता और वह वहां नहीं होती तो वह निश्चित रूप से चिंतित होता, इसलिए उसे लिटिल बन के साथ जाने के लिए जल्दी से वापस जाना पड़ा। मैं ये करूँगा, मैं ये करूँगा, मैं इसे अभी रिकॉर्ड करूँगा। झांग कियांग रिकॉर्डर पेन लेने के लिए जल्दी से रेंग कर आया। उन्होंने इसे चालू किया और अकेले ही रिकॉर्डिंग शुरू कर दी। ये फॉक्सी नहीं थी, ये फॉक्सी नहीं थी जिसने मुझे रिश्वत दी थी। कोई और है जिसने मुझे तलवार से छेड़छाड़ करने के लिए पैसे दिए, लेकिन मैं नहीं जानता कि वह कौन था। मुझे एक गुमनाम ईमेल प्राप्त हुआ और प्रेषक ने मुझे ईमेल में दिए गए निर्देशों को निष्पादित करने के लिए कहा और यहाँ तक कि मुझे जमा राशि के रूप में एक लाख डॉलर भी भेजे। उन्होंने कहा कि कार्य पूरा करने के बाद वे मुझे एक लाख डॉलर और देंगे। झांग कियांग ने बोलते समय ध्यान से फॉक्सी पर नजर डाली। उसके सामने वाली महिला के चेहरे पर बेहद अधीरता और उदासी भरी अभिव्यक्ति थी। जैसे ही उसकी उंगलियां बंदूक की नली को सहला रही थीं, उसकी पुतलियां थोड़ी लाल हो गईं। वह एक पागल, हत्या करने वाले पागल की तरह लग रही थी। उसके रूप को देखकर उसके रोंगटे खड़े हो जाने वाले थे। अध्याय 155, बहुत क्रूर। मो जेंग दरवाज़ा तोड़कर उसे बचाने ही वाला था, लेकिन जब उसने देखा कि स्थिति पूरी तरह से बदल गई है, तो वह वहीं रुक गया और शून्य देखता रहा। अकेले ही, हे भगवान, वह वास्तव में एक बंदूक लेकर आई थी। पवित्र बकवास। यदि मैं गलत नहीं हूँ तो वह वास्तव में बेरेटा बानवे एफ है। उसे वह कहाँ से मिला? मो जेंग अविश्वसनीय लग रही थी। अपनी बात खत्म करने के बाद उनके दिमाग में एक दुखद विचार कौंध गया। हीरो बनने और मुसीबत में पड़ी लड़की को बचाने का आज उनका दूसरा मौका उनकी अकाल मृत्यु हो गया था। कमरे के अंदर झांग जियांग ने फॉक्सी के हाथ में बंदूक को घूर कर देखा।
उसे इस बात का बेहद डर था कि वह दोबारा एक शब्द भी कहे बिना गोली चला देगी। उसने उसे प्रतिक्रिया करने का मौका भी नहीं दिया था। वह बहुत क्रूर थी। मैंने जो कुछ भी कहा वह सच था, एक भी झूठ नहीं था। नहीं तो कहीं बिजली मुझ पर ही न गिर पड़े। फॉक्सी कुछ नहीं बोली, और यह स्पष्ट नहीं था कि क्या वह वास्तव में उस पर विश्वास करती थी। उसने बंदूक को अपने हाथों में तब तक घुमाया जब तक वह लगभग अस्पष्ट नहीं हो गई। मेरे महान पूर्वज, सावधान रहे कि गलती से भी यह बंद न हो जाए। झांग जियांग उसे देखकर अपनी पैंट से पेशाब करने वाला था। डर से कांपते हुए उसने जल्दी से पूछा, यदि यदि आप चाहते हैं कि मैं झूठ बोलूं और गवाही दूं कि यह वह व्यक्ति था, कि यह नाला थी जिसने मुझे ऐसा करने के लिए भुगतान किया था, तो मैं ऐसा कर सकता हूँ, बिना किसी शर्त के। मैं वह सब कुछ करूँगा जो आप बिना किसी शर्त के चाहते हैं। उकसाने वाला वह कोई भी हो सकता है जिसे आप बनाना चाहते हैं। झूठ। वह जो चाहती थी वह निर्णायक सबूत था। फॉक्सी ने अपनी ठुड्डी पर बंदूक की नाल तान दी और बोली, मुझे वह खाता नंबर दीजिए जिसका इस्तेमाल दूसरे पक्ष ने आपको पैसे भेजने के लिए किया था और साथ ही वे सभी ईमेल भी दीजिए जो उन्होंने भेजे थे। ठीक है, ठीक है, वे मेरे कंप्यूटर पर हैं, मैं इसे अभी ले रही। हालांकि ईमेल गुमनाम है और यहाँ तक कि बैंक खाता भी एक गुमनाम विदेशी खाता है। वे शायद बेकार हैं, भले ही मैं उन्हें आपको दे दूं। जैसे ही वह बोला, झांग जियांग ने अपने कंबल के नीचे से एक लैपटॉप निकाला। इसके बाद उसने उसे दूसरे पक्ष के ईमेल और वायर ट्रांसफर विवरण दिखाए। फॉक्सी ने हर चीज़ पर नज़र डाली। ये पुष्टि करने के बाद कि कोई समस्या नहीं है, उसने कहा, ये कंप्यूटर अब मेरा है। क्या आपको कोई आपत्ति है? झांग जियांग ने जोर से अपना सिर हिलाया, नहीं, नहीं। मेरे महान पूर्वज, कृपया आगे बढ़ें और इसे ले लें। तुम्हें जो लेना हो ले लो। फॉक्सी ने व्यंग्य किया। हाँ हाँ, वह उसे बड़ी बहन से महान पूर्वज कहने लगा था। ऐसे दुष्ट के साथ यदि आप उसे समझाने की कोशिश भी करें तो वह कभी नहीं सुनेगा। यदि आपने उसके साथ बातचीत करने की कोशिश की तो वह तृप्त हो जाएगा, एक इंच दो, और वह एक मील ले लेगा। यदि आपने चालाकी करने की कोशिश की तो वह और भी अधिक चालाक हो जाएगा। अतः हिंसा का प्रतिकार हिंसा से करना ही एकमात्र उपाय बचा था। वास्तव में इस देश में लौटने के बाद इस बंदूक का उपयोग करने का यह उनका पहला अवसर था। नर्वस न होना असंभव था, लेकिन कम से कम वह अभिनय में कुशल थी।
जब तक वह दिखावा करती रही कि वह अभिनय कर रही है, वह तुरंत शांत हो सकती थी। उसने लापरवाही से एक आत्मघाती पागल की भूमिका निभाने का फैसला किया था। ऐसा लग रहा था जैसे उसे बहुत अच्छा परिणाम मिला हो। अभिनय उनका प्रिय पेशा था, साथ ही खुद को बचाने का उनका तरीका भी था। फिर, महान पूर्वज, क्या आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत है? जब झांग जियांग ने देखा कि उसका अभी भी जाने का कोई इरादा नहीं है तो वह घबरा गया। फॉक्सी ने तेज निगाहों से उसे देखा जैसे कि कुछ सोच रही हो। हाँ, मुझे थोड़ा सोचने दो। सोचो, किस बारे में सोचो? निश्चित रूप से मैं इस बारे में सोच रही हूँ। क्या मुझे किसी भी गवाह को खत्म करने के लिए तुम्हें मार देना चाहिए? क्या होगा यदि आप किसी और को बताएं कि मैंने इसके बाद आपको अपना कबूलनामा देने के लिए मजबूर किया? निंगशी ने बहुत ही स्वाभाविक लहजा इस्तेमाल किया और वह बेहद गंभीर लग रही थी। झांग जियांग उसके सामने लगभग घुटनों के बल बैठ गया क्योंकि उसके पैरों की सारी ताकत खत्म हो गई थी। यह असंभव है। मैं ऐसा करने की हिम्मत नहीं कर पाऊंगा, भले ही आप मुझे स्टील जैसी नसें दे दें। वह सच बोल रहा था। कमजोरों को धमकाना और ताकतवरों से डरना उनके स्वभाव में था। इस बार फॉक्सी ने उसे डरा दिया था। उसने वास्तव में कभी उम्मीद नहीं की थी कि इस कमजोर और नाजुक युवा महिला का इतना भयानक पक्ष होगा। उसने सीधे उसकी अंधेरी और भयावह आंखों में देखने की हिम्मत भी नहीं की, इस डर से कि कहीं उसे रात में बुरे सपने न आ जाएं। फॉक्सी हल्के से हंसी और बंदूक की नाल से अपने गाल को थपथपाया, चिंता मत करो, मैं तुम्हें मरूंगी नहीं, मैं तुम्हें पैसे भी दूंगी। अध्याय एक सौ छप्पन, आपके हाथ कहाँ जा रहे हैं? झांग जियांग की पहली प्रतिक्रिया क्षमा मांगने की थी। मुझे यह नहीं चाहिए, मुझे यह नहीं चाहिए। मेरे महान पूर्वज, कृपया मुझे बख्श दीजिए। अतीत में मैं प्रबुद्ध नहीं था, इसलिए मैंने कुछ बकवास बातें की। मैं आपसे पैसे मांगने की हिम्मत कैसे कर सकता हूँ? किसने कहा कि मैं तुम्हें पैसे दूंगा? फॉक्सी ने लात मारी। पलटने और खड़े होने के बाद झांग जियांग ने एक मासूम भाव दिखाया, लेकिन आपने अभी कहा नहीं। इस व्यक्ति की मनोदशा में बदलाव के कारण उसे जो दुर्व्यवहार मिल रहा था, उससे वह पागल होने वाला था। फॉक्सी ने उस पर ठंडी नज़र डाली, घर पर रहो और मेरे तुमसे संपर्क करने का इंतजार करो।
जब तक आप मेरे साथ सहयोग करेंगे, इसमें आपके लिए धन मौजूद रहेगा। अन्यथा, आह, वह अब भी उससे संपर्क करना चाहती थी। क्या उसने पहले से ही उसे वह सब कुछ नहीं दिया जो वह चाहती थी? क्या वे दोबारा कभी रास्ता पार न करने पर सहमत नहीं थे? वह अब भी उसका पीछा क्यों कर रही थी? उसे कोई पैसा नहीं चाहिए था। उसने जीवित रहना पसंद किया। झांग जियान के पास बहुत सारी अनकही शिकायतें थीं, लेकिन वह केवल उसकी मांगों पर सहमत हो सकता था और फॉक्सी को उसकी दयालुता और कृपा के लिए हजारों बार धन्यवाद दे सकता था क्योंकि उसने उसे बाहर भेजा था। नीचे जाने के बाद फॉक्सी ने अपना हेलमेट पहना और सीधे मो निवास की ओर तेजी से जाने से पहले इंजन चालू कर दिया। जब वह मो निवास पर पहुंची, तो वह वास्तव में उस समय से एक घंटा पहले थी जिस समय पर वह मोटिंग के साथ सहमत हुई थी। जब वह लिविंग रूम में दाखिल हुई, तो मोटिंग वैसे ही था जैसे उसने उसे छोड़ा था। वह अभी भी लिविंग रूम के सोफे पर बैठा हुआ था, ऐसा लग रहा था मानो उसने जरा भी हलचल नहीं की हो। फॉक्सी ने इसके बारे में ज़्यादा नहीं सोचा। उसने तुरंत पूछा, मोटिंग, मैं वापस आ गई हूँ। क्या डार्लिंग लिटिल बन जाग गया? मोटिंग ने अचानक उसे रोकने के लिए आवाज़ लगाई। ओह, क्या हो रहा है? किसी कारण से फॉक्सी को लगा कि मोटिंग का मूड बिल्कुल ठीक नहीं था। आप कहाँ चले गए थे? मोटिंग का स्वर शांत और सम था, फिर भी ऐसा महसूस हुआ जैसे सतह के नीचे कुछ अंधेरा छिपा हुआ था। फॉक्सी ने सहजता से खतरे को भांप लिया और तुरंत जवाब दिया, मैं कुछ निजी मामलों को निपटाने के लिए बाहर गई थी, बस इतना ही। सब कुछ पहले ही तय हो चुका है। अपनी बात खत्म करने के तुरंत बाद उसने खिसकने की कोशिश की, लेकिन एक हाथ अचानक ऊपर आ गया। एक सेकंड बाद फॉक्सी के शरीर को कुछ बल के साथ खींच लिया गया और वह सोफे पर गिर गई। अधिक सटीक रूप से वह मोटिंग के आलिंगन में गिर गई। फॉक्सी हैरान थी। जिस बात ने उसे और भी अधिक आश्चर्यचकित कर दिया वह थी मोटिंग। वाई आप आप क्या कर रहे हैं? तुम्हारे हाथ कहाँ जा रहे हैं? मोटिंग ने उसे पूरी तरह से नज़रअंदाज कर दिया और उसे हर जगह छूना जारी रखा। फॉक्सी की नसें लगभग टूटने वाली थीं। मोटिंग, आप क्या करने का प्रयास कर रहे हैं? तुम्हें पहले ही पता चल गया है कि मैं तुम्हारे विरुद्ध कोई कदम नहीं उठा सकती, है न? मोटिंग ने उसे भावशून्यता से देखा। तुम मेरे खिलाफ कोई कदम क्यों नहीं उठा सकती? मैं क्योंकि ये सही है। क्यों? यदि यह कोई और होता तो उसकी पहली प्रतिक्रिया उदारतापूर्वक पिटाई करने की होती।
जब फॉक्सी उस प्रश्न का उत्तर देने के लिए अपना दिमाग लगा रही थी, टीम के हाथ खतरनाक तरीके से उसकी पैंट की कमर के पीछे एक वस्तु पर पड़े। फॉक्सी की आंखें तुरंत चमक उठीं। वह उसे रोकना चाहती थी, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। उसकी कमर के पीछे छिपी बंदूक एक पल में मोटिंग के हाथों में आ गई। मोटिंग ने तुरंत बंदूक उनके सामने कॉफ़ी टेबल पर फेंक दी। वह उसके प्रति जो अत्यंत सौम्य अभिव्यक्ति प्रयोग करता था वह पाले की तरह ठंडी हो गई थी। उसने एक शब्द ऐसे उगला जैसे वह बर्फ का ब्लेड चला रहा हो, समझाओ। फॉक्सी को तुरंत ऐसा लगा जैसे उसे शिक्षक ने परीक्षा में नकल करते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया हो। उसका चेहरा पीला पड़ गया और वह अपनी उंगलियां हिलाने लगी। बड़े प्रयास से वह निश्चिंत भाव से बोली, हे हे, ये तो बिल्कुल नकली है। यह एक खिलौना बंदूक है जिसे मैंने खेलने के लिए खरीदा है। क्या ऐसा है? क्या खिलौना बंदूक के लिए साइलेंसर की आवश्यकता होती है? मोटी ने उस पर तिरछी नज़र डाली और बंदूक उठा ली। उसने इसे सीधे कोने में रखे एक ताड़ के आकार के सफ़ेद जेड फूल के गुलदस्ते की ओर इशारा किया और आग लगा दी। फूलदान तुरंत छोटे छोटे टुकड़ों में बिखर गया। फॉक्सी जिस शांत भाव को अपने चेहरे पर बनाए रखने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा रही थी वह भी टूट गया। बिल्कुल फूलदान की तरह। अध्याय एक सौ सत्तावन, उसकी चापलूसी विफल रही। हवा एकदम खामोश थी। एक लंबे क्षण के बाद फॉक्सी ने बड़ी मुश्किल से निगल लिया और अपना मुंह बंद करके विषय को बदलने की कोशिश की। हाँ हाँ बिग बॉस, आपकी शूटिंग कौशल अद्भुत है। प्रभावशाली, प्रभावशाली। तुम कुछ ज्यादा ही फिजूल खर्च हो। वह फूलदान बहुत महंगा रहा होगा, है ना? मोटी की आंखें ठंडी थीं। यदि आप इसके बारे में बात नहीं करना चाहते हैं तो आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। फॉक्सी का सिर निराश होकर नीचे की ओर झुक गया, लेकिन ऐसा लग रहा है कि अगर मैंने सब कुछ कबूल नहीं किया तो आप मेरे साथ सभी संबंध तोड़ देंगे। आप बिल्कुल भी ईमानदार नहीं हैं। सब कुछ कबूल करने के अलावा क्या उसके पास कोई दूसरा विकल्प था? फॉक्सी ने आह भरी और केवल उसे घटनाओं का क्रम समझाने का विकल्प चुना। क्या मैंने आपको पहले नहीं बताया था कि प्रोब के साथ कुछ गलत हो गया था और मैंने गलती से नाला को चोट पहुंचाई थी? अभी प्रोप मास्टर यह कहने पर जोर दे रहा है कि मैंने उसे प्रॉप्स बदलने के लिए रिश्वत दी थी। क्या यह मुझे एक गतिरोध में धकेलना नहीं है? अगर वह अपने कबूलनामे पर अड़ा रहा तो न सिर्फ मेरा करियर बर्बाद होगा, बल्कि मुझे जेल भी जाना पड़ेगा।
मोटिंग ने शांति से उसकी ओर देखा, तो फॉक्सी हल्के से खांसी और रुक गई। तो मैं उस आदमी को सच बोलने के लिए मजबूर करने गई थी। उसके बेपरवाह रवैये को देखकर मोटी के चेहरे पर तूफान के बादल मंडरा रहे थे। फॉक्सी, क्या तुम्हें पता है कि ऐसा करना तुम्हारे लिए कितना खतरनाक था? एक लड़की की तरह। फॉक्सी ने अपना सिर ढांक लिया और कहा, मुझे पता है, मुझे पता है। लेकिन क्या मुझे इसमें मजबूर नहीं किया गया? आप नहीं जानते कि वह झांग कियान कैसा है, वह एक बदमाश है। मैं उस तरह के व्यक्ति से निपटने के लिए केवल साधारण हिंसा का उपयोग कर सकता हूँ। मैंने पहले भी कहा है कि अगर आपको किसी मदद की ज़रूरत हो तो आप मुझे ढूंढ सकते हैं। मुझसे मदद मांगने आने से पहले ही आपने इतना खतरनाक तरीका अपनाने का फैसला कर लिया। मोटी की आंखें घोर निराशा से भर गईं। उस नज़र ने अप्रत्याशित रूप से उसके दिल को दर्द से जकड़ लिया। नहीं, ऐसा नहीं है। मैं आखिरकार ऐसा महसूस हुआ कि उसे सिरदर्द होने वाला है। उसने आह भरते हुए कहा, मुझे इसकी आदत हो गई है। हर काम खुद ही सुलझा लेती थी, दूसरों पर भरोसा न करने के आदी। वे दोनों फिर से सन्नाटे में डूब गए। उम, लेकिन तुम्हें कैसे पता चला कि मेरे ऊपर बंदूक थी? गंध, मोटिंग ने ठंडे स्वर में उत्तर दिया। ओह, तो ऐसे ही। क्या ये बारूद की गंध थी? मुझे एहसास ही नहीं हुआ कि आपकी सूंघने की शक्ति भी इतनी तेज है बिग बॉस। हे हे हे, उसकी चापलूसी विफल हो गई थी। फॉक्सी के चेहरे पर पूरी बेबसी के भाव थे। मोटिंग, ऐसा नहीं है कि मैं तुमसे मदद नहीं मांगना चाहती थी। ऐसे छोटे मामलों के लिए आपको व्यक्तिगत रूप से कार्रवाई करने की कोई आवश्यकता नहीं है। क्या यह मक्खी को मारने के लिए स्लेज हैमर का उपयोग करने जैसा नहीं है? हालांकि अभी मेरे पास कुछ ऐसा है जिसके लिए मुझे वास्तव में आपकी मदद की ज़रूरत है। तुम्हें इस बार सचमुच मेरी मदद करनी होगी, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। मैं इसके बारे में सोचता रहा, और केवल आप ही हैं जिनके पास मैं इसके लिए जा सकता हूँ। इसलिए भले ही आप मेरी मदद करने को तैयार न हो, मैं निश्चित रूप से आपको परेशान करूंगी। इस बार, हालांकि उसकी अभिव्यक्ति उदासीन रही, उसने अंततः उसकी आंखों में देखा, बोलो। फॉक्सी ने राहत की सांस ली और जल्दी से बोली, ऐसा ही है। हालांकि आखिरकार मुझे झांग कियान का कबूलनामा और मास्टरमाइंड से ईमेल और बैंक हस्तांतरण विवरण मिल गए। ये सभी सबूत केवल मेरी बेगुनाही को स्पष्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं मास्टरमाइंड को नहीं ढूंढ पाए। अगर मैंने इस शिकायत का बदला नहीं लिया तो यह मेरी बहुत सज्जनता नहीं होगी।
मास्टरमाइंड को इतनी आसानी से छोड़ना बहुत बड़ी बर्बादी होगी। तो मैं सोच रहा था, क्या कोई तरीका है जिससे आप मास्टरमाइंड के खाते के विवरण और आईपी पते को डिकोड कर सकते हैं? बिग बॉस, यह आपके जीन का ही धन्यवाद है कि डार्लिंग लिटिल बन इतनी कम उम्र में ही इतना चतुर हो गया है। इसलिए बिग बॉस को कंप्यूटर वगैरह में और भी अधिक प्रभावशाली होना चाहिए। मुझे यकीन है कि आपके पास ऐसा करने का कोई तरीका है, है ना? अध्याय एक सौ अट्ठावन, मुझसे और भी दूर चले जाओ। सही सही। फॉक्सी ने याचना की मुद्रा में अपने हाथ एक साथ रखे। उसके चेहरे पर एक आशा भरी अभिव्यक्ति थी और उसकी आंखों में तारे थे। एक तरफ यह मोटी पी को मक्खन लगाने के लिए था, दूसरी ओर उसे वास्तव में उसकी मदद की ज़रूरत थी। मोटिंग अंततः सुनहरा शब्द बोलने से पहले तीन सेकंड के लिए चुप रहे। हाँ, वास्तव में आपके पास सचमुच कोई समाधान है। फॉक्सी इतनी उत्साहित थी कि वह लगभग हवा में उछल पड़ी। फिर तुम्हें कितना समय चाहिए? एक मोटिंग एक घंटा कहने ही वाला था, लेकिन उसने अचानक अपना मन बदल लिया। एक रात की तेजी, ये बहुत अच्छा है। फॉक्सी इस बड़ी खबर से बहुत खुश हुई और उसने जल्दी से अपने बैग से एक लैपटॉप निकाला। ये वह लैपटॉप है जो मैंने झांग कियांग से लिया था। क्या आपको किसी और चीज़ की आवश्यकता है? कोई ज़रूरत नहीं है। मोटी खड़े हुए और बोलते हुए ऊपर की ओर चले गए। फॉक्सी उत्सुकता से उसके पीछे पीछे चलने लगी। अध्ययन कक्ष में पहुंचने पर समझदार फॉक्सी मोटी को उसकी कुर्सी खींचने में मदद करने के लिए दौड़ी, फिर लैपटॉप को मोटी के सामने डेस्क के ऊपर रख दिया। फिर वह उसके लिए एक गिलास पानी डालने के लिए दौड़ी। मोटी ने कुर्सी पर बैठने से पहले उस पर एक नज़र डाली। फिर उसने अपना लैपटॉप निकाला और दोनों लैपटॉप को जोड़ने के लिए एक केबल लाया। फॉक्सी मेज पर झुक गई और उत्सुकतावश देखने के लिए करीब आ गई, लेकिन निश्चित रूप से यह उसे अस्पष्ट लग रहा था। उसने पूरी तरह से चकित भाव रखा। हालांकि वह इसमें से कुछ भी समझ नहीं पा रही थी, फिर भी वह जो कुछ भी कर रहा था वह बहुत अद्भुत लग रहा था। जब मोटी टाइप कर रहा था, उसने अपने कान के पास हल्की सांसें चलने की आवाज़ सुनी, इसलिए उसने अचानक अपनी उंगलियां हिलाना बंद कर दिया और भौहें सिकोड़ने लगा।
क्या हुआ? कुछ गलत है क्या? फॉक्सी ने तुरंत तनावग्रस्त होकर पूछा। मोटी का स्वर थोड़ा शांत था, मुझसे और दूर हटो। वह बहुत करीब झुक रही थी, इससे उसकी एकाग्रता प्रभावित हो रही थी। ठीक है। फॉक्सी सर्दियों में बैंगन की तरह सिकुड़ गई और अपना सिर नीचे कर लिया। उदास और निराश भाव से वह कमरे के सबसे दूर कोने में चली गई और वहीं सोफे पर बैठ गई। फॉक्सी वहां बैठी रही और काफी देर तक अपने विचारों से जूझती रही। आखिरकार वह खुद को रोक नहीं पाए और बोली, मोटिंग, क्या मैं आपसे एक प्रश्न पूछ सकती हूँ? यस। क्यों? तुमने मुझसे क्यों नहीं पूछा? क्या पूछें? फॉक्सी की उंगलियां मुट्ठियों में बंध गईं। उस बंदूक के बारे में पूछो। आप यह नहीं पूछेंगे कि मेरे पास बंदूक क्यों है? क्या तुम्हें नहीं लगता कि मैं बिल्कुल वैसा नहीं हूँ जैसी तुमने अपेक्षा की थी कि मैं बहुत डरावना हूँ? मोटिंग, बिल्कुल नहीं। फॉक्सी, ओह। मोटिंग ने उससे सवाल करना जारी नहीं रखा, लेकिन फॉक्सी को दिल में बहुत अफसोस हुआ। वह हमेशा उसके साथ एक दोस्त की तरह व्यवहार करता था और बिना पीछे हटे उसकी मदद करता था। हालांकि वह अपने बारे में हर छोटी छोटी बात छिपाती और छुपाती रही। हालांकि यहाँ चीन में बंदूकें रखना कानूनी नहीं है। इस बंदूक की अवैध तरीके से तस्करी की गई थी। मुझे नहीं पता कि यह वास्तव में कैसे किया गया था। यह मुझे एक दोस्त ने दिया था जिसने मुझे शूटिंग करना सिखाया था। ये केवल आत्मरक्षा के लिए है जब मुझे इसकी अत्यंत आवश्यकता होती है। जब से मैं चीन वापस आई हूँ, मैंने इसका केवल एक बार ही उपयोग किया है। मोटी ने सारी हलचल रोक दी। आपका वह दोस्त किस तरह का व्यक्ति है? अध्याय एक सौ उनसठ। क्या आप सोचते हैं कि मैं खतरनाक हूँ? ये सवाल सुनकर फॉक्सी थोड़ी परेशान नजर आई। उसने अपना सिर खुजाया और कहा, ये वही है जिसके बारे में मैंने आपको पहले बताया था, वह पूर्व प्रेमी जिसके साथ मैंने केवल एक दिन के लिए मुलाकात की थी। ये फिर वही आदमी था। चूंकि उन्होंने केवल एक दिन के लिए डेट किया था, तो ऐसा क्यों लगता था कि उन्होंने इतनी अधिक बातचीत की है? मोटी की अभिव्यक्ति बेहद उग्र हो गई। क्या आप जानते हैं कि इस प्रकार की बंदूक की तस्करी के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले चैनल तीन गुटों में बंटे हुए हैं? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका वह मित्र किस गुट का है, वे पुलिस के लिए प्रमुख लक्ष्य हैं। वह हीरा संभवतः अवैध तरीकों से भी लाया गया था। फॉक्सी ने अपना सिर नीचे किया और बुदबुदाया, मुझे पता है। तुम्हें इसके बारे में पता है। मोटी की अभिव्यक्ति और भी बदसूरत हो गई। वह ये जानती थी और अभी भी उस तरह के व्यक्ति से जुड़ी हुई है।
दूसरे की पृष्ठभूमि के बारे में जानने का मतलब था कि वह और भी खतरनाक स्थिति में थी। उसी समय फॉक्सी को ऐसा लगा जैसे वह एक शरारती बच्ची थी जिसे उसके माता पिता ने कुछ बुरा करते हुए पकड़ लिया था। वह इतनी घबरा गई थी कि उसने अपनी उंगलियां आपस में दबा ली और एक बार भी बाहर झांकने की हिम्मत नहीं कर पाई। महान डेविल किंग जब क्रोधित होता था तो भयानक हो जाता था। काफी देर के बाद मोटी ने आखिरकार कहा, मुझे बंदूक दो। फॉक्सी ने तुरंत आज्ञाकारी रूप से बंदूक सौंप दी, आप इसके साथ क्या करने जा रहे हैं? मोटी ने इसे बेरहमी से लिया, इसे जब्त कर रहा हूँ। फॉक्सी ने अचानक खुद को उस पर फेंक दिया और पीड़ा से चिल्लाए, आह! नहीं, वह मेरा सुरक्षा ताबीज है। मोटी ने उसकी ओर उदासीनता से देखा। फिर उसने अपनी दराज खोली, एक और बंदूक निकाली और उसे देते हुए कहा, अब से इसका इस्तेमाल करो। बंदूक को देखकर जो मोटी ने उसे दी, फॉक्सी की आंखें तुरंत चमक उठी, ये है। वह ये नहीं बता सकी कि यह कौन सा मॉडल था, लेकिन ये स्पष्ट था कि यह कोई साधारण बंदूक नहीं थी। क्या मैं इसे तोड़कर देख सकता हूँ? फॉक्सी ने ध्यान से पूछा। लड़की की चमकदार आंखों से अपनी नजरें मिलाने के बाद मोटी ने सिर हिलाया। पी दो सौ छब्बीस मैंने कुछ संशोधन किए हैं, इसलिए यह अधिक सुरक्षित है। मोटी की अभिव्यक्ति अभी भी वैसी ही थी, क्योंकि फॉक्सी को आग्नेयास्त्रों को चलाने, तोड़ने और जोड़ने का ज्ञान स्पष्ट रूप से उस आदमी से आया था। ये सुनकर मोटी की अभिव्यक्ति तुरंत ठंडी हो गई। तुम्हें लगता है कि मैं खतरनाक हूँ? फॉक्सी ने जोर से सिर हिलाया, नहीं, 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 मैं ऐसा सोच भी कैसे सकता हूँ? बिग बॉस, आप सर्वश्रेष्ठ हैं। तुम मेरी परी हो। क्या आप थके हैं? क्या आपके कंधे दुखते हैं? आइए मैं आपकी मालिश कर दूं। कड़ी मेहनत करते रहें। बिना कुछ कहे फिर वह कराहते हुए उसके पीछे दौड़ी और अपनी सारी ऊर्जा उसके कंधों की मालिश करने में लगा दी। जब उसने लड़की की मधुर और सौम्य आवाज़ सुनी, हालांकि वह जानता था कि वह जानबूझकर उसे सहला रही थी और परेशान कर रही थी, लू तिंगजियाओ की तूफानी अभिव्यक्ति तुरंत गर्म हो गई। हालांकि वह जल्द ही फिर से तनावग्रस्त हो गया। लड़की के कोमल हाथ उसके कंधों को उचित मात्रा में बल के साथ रगड़ रहे थे, यहाँ तक कि वह बेहद पेशेवर अंदाज में उसकी गर्दन और कनपटी की मालिश भी कर रही थी। वह गर्म एहसास और बल की सही मात्रा बहुत आरामदायक महसूस हुई, और यह उसकी मृत्यु भी होने वाली थी। अध्याय 160, मैं तुम्हें खाना खिलाऊं। बस काफ़ी है। खुद पर नियंत्रण खोने से बचाने के लिए मोटी को मालिश बंद करने के लिए मजबूर होना पड़ा।
ठीक है। फॉक्सी ने इसके बारे में ज़्यादा नहीं सोचा और बंदूक का अध्ययन करना जारी रखा। इसके बाद वह अनिश्चितता के साथ मोटिंग की ओर मुड़ी और पूछा, ये बंदूक, क्या तुम सचमुच इसे मुझे दे रहे हो? मोटिंग, इसे अपने जन्मदिन के उपहार के रूप में लें। यह उपहार कुछ खास था। फॉक्सी ने बंदूक को धीरे से सहलाया, धन्यवाद, मुझे इससे प्यार है। इस बंदूक की सुरक्षा वास्तव में बहुत बेहतर थी। फॉक्सी ने बंदूक को देखना जारी रखा और थोड़ा रुआंसा होने से खुद को नहीं रोक सकी। मोटिंग, धन्यवाद। पहले कभी कोई भी मेरे प्रति इतना दयालु नहीं रहा। मोटिंग को अपने दिल में थोड़ा दर्द महसूस हुआ। जैसे ही वह कुछ कहने ही वाला था, निंगशी भावुक होकर बोली, यह एक पिता होने जैसा लगता है। मोटिंग सोच में यह काफी उच्च मूल्यांकन था, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि हंसे या रोए। बहुत देर हो चुकी है, तुम्हें भूख लगी होगी। मैं तुम्हारे लिए कुछ रात्रि भोजन बनाऊं। फॉक्सी के उत्सुकतावश बाहर भाग जाने के बाद मोटी ने बिना पलक झपकाए अपनी पुरानी बंदूक को नष्ट कर दिया। जैसा कि उसे उम्मीद थी, सीरियल नंबर मिटा दिया गया था। हालांकि इससे संदिग्धों की सूची फिर से कम हो गई। दस मिनट बाद फॉक्सी भोजन का गरम कटोरा लेकर वापस आई। मोटिंग, क्या मोमोस ठीक हैं? मैंने देखा कि पिछली बार जब हमने उन्हें बनाया था तब से कुछ अभी भी फ्रीजर में बचे हुए थे, इसलिए मैंने आपके लिए कुछ गर्म कर दिया। ज़रूर। ये देखकर कि मोटिंग कितना व्यस्त था, फॉक्सी को उसे परेशान करने के लिए थोड़ा खेद हुआ। इस प्रकार उसने कटोरा उठाया, मैं तुम्हें खाना खिलाऊंगी, ठीक है? मोटी की भौहें थोड़ी सी सिकुड़ गईं। वह पहले उसके प्रस्ताव को अस्वीकार करना चाहता था, लेकिन वह ऐसा करना सहन नहीं कर सका। बस अपने काम पर ध्यान केंद्रित करो। फॉक्सी ने झट से चॉपस्टिक की मदद से एक पकौड़ी उठाए और उसे अपने मुंह में भेजने से पहले सावधानी से उस पर फूंक मारी। मोटिंग, पिछली बार जब उसने इसे खाया तो इसका स्वाद इतना अच्छा क्यों नहीं था? जाओ थोड़ा आराम करो, मेरा काम लगभग पूरा हो चुका है। मोटिंग ने झांग कियान का लैपटॉप उसे लौटा दिया और अपने लैपटॉप पर ध्यान केंद्रित करना शुरू कर दिया। ओह ठीक है। फॉक्सी ने लैपटॉप उठाया और कोने में सोफे पर बैठ गई। क्योंकि वह ऊब चुकी थी, उसने ये देखने के लिए झांग कियान के लैपटॉप को देखना शुरू कर दिया कि क्या उसे कोई सुराग मिल सकता है। अंत में उसे वास्तव में कुछ मिल गया। उसे डी ड्राइव में महत्वपूर्ण रहस्य नाम का एक फोल्डर मिला। इसे खोलने पर उसने पाया कि फोल्डर में बहुत सारे वीडियो थे।
शायद उस आदमी ने कुछ सबूत छिपाए थे और उसे नहीं बताया था। स्क्रीन पर संदेह से देखते हुए फॉक्सी ने एक वीडियो खोला। जैसे ही उसने इसे खोला, फॉक्सी को लगा कि कुछ ठीक नहीं है। हालांकि, जब उसने अंततः प्रतिक्रिया दी, तब तक बहुत देर हो चुकी थी। लैपटॉप से मौन वाली आवाज़ निकल रही थी जो शांत अध्ययन में बेहद स्पष्ट और विशिष्ट लग रही थी। फॉक्सी, मोटिंग। फॉक्सी जमीन में गड्ढा खोदकर खुद को उसमें दफनाना चाहती थी। वह क्लिक करती रही, लेकिन वह वीडियो बंद नहीं कर सकी क्योंकि वह घबरा गई थी। अंत में, मोटिंग और अधिक नहीं देख सका और वीडियो बंद करने में उसकी मदद करने के लिए उसके पास चला गया। फॉक्सी ने लैपटॉप फेंक दिया और शिकायत की, उसके पास महत्वपूर्ण रहस्य नामक फोल्डर में कुछ फाइलें थीं, इसलिए मैंने सोचा कि यह सबूत था। लानत है, मुझे पता होना चाहिए था। किसी व्यक्ति के कंप्यूटर में कोई भी संदिग्ध फोल्डर निश्चित रूप से उस तरह की चीज़ होगी। लड़की के क्रोधित रूप को देखकर मोटी ने पूरी असहायता के साथ आह भरने से पहले अपनी भौहों के बीच की जगह पर चुटकी ली। ये हो गया, आओ और देखो। उसने उससे कहा था कि वह स्वार्थ के कारण इसे एक रात के भीतर खत्म कर देगा, इस उम्मीद में कि वह उसके साथ अधिक समय बिता सकेगा। हालांकि, अगर यह पीड़ा जारी रही, तो उसे नहीं पता था कि वह क्या करेगा।